हेलो दोस्तों, तो मैं आकाश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे अपने चैप्टर Carboxylic acid को, और ये हमारी वन वीडियो शॉर्ट है। मतलब ये जो हमारा Carboxylic acid है ना, ये हमारा आज एक ही वीडियो में कंप्लीटली कवर हो जाएगा। तो बात करें अब कौन कौन से टॉपिक रहेंगे, तो सबसे पहले हम बात करेंगे Carboxylic acid होता क्या है, इसका एक ब्रीफ इंट्रो। देन हम बात करेंगे इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में, क्योंकि ये स्टार जो लगा होता है ना, इसका मतलब है कि आपको इस वाले कंपाउंड के बारे में भी डिटेल्स में बात करनी होती है। तो यहाँ हम बात करेंगे मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में, इसके chemical reaction के बारे में, इसके physical properties के बारे में। इसके बाद हमारा इसका सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक आता है acidity of carboxylic acid. तो इसके बारे में भी हम जो है डिटेल्स में अच्छे से बात करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो टेन मार्क्स और आरजीबी में फिफ्टीन मार्क्स में भी डायरेक्टली आ जाता है। और ये वाला क्वेश्चन हमारे इसके साथ कंबाइंड आता है कि effect of substituent on acidity, यानी कि जो हम इसकी acidity बताते हैं तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ता है, इन दोनों को कंबाइंड करके हमारा क्वेश्चन आता है। और इसके बाद हम बात करेंगे inductive effect के बारे में और क्वालिटेटिव टेस्ट के बारे में, तो ये भी हम अच्छे से बात करेंगे। और इसके बाद हमारे यहाँ पे स्ट्रक्चर एंड यूज रह जाते हैं जो आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। अब ये हमारे ढेर सारे हैं, तो यहाँ पे कोई सा भी हमारा आ सकता है, हम कोई फिक्स नहीं बोल सकते, तो हम सभी को कवर किया है। अब जो हमारी नेक्स्ट वीडियो रहेगी उसमें हम एलिफेटिक अमीन्स को कवर कर देंगे। तो हमने एक वीडियो में इसको कवर कर दिया, एक में इसको कवर कर दिया, और इसी के साथ हमारी यूनिट फिफ्थ जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो अब अगर सिंपली बात करें कि भाई Carboxylic acid एक्चुअल में होते क्या हैं, तो मैं आपको ना इसका एक जनरल फॉर्मूला दिखाता हूँ, देन हम पूरा देसी भाषा में बात करेंगे। तो जैसे ये आपको दिख रहा होगा, तो ये हमारा होता है Carboxylic acid का जनरल फॉर्मूला। इसका मतलब क्या है कि ये हमारे वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिसमें हमारा ये वाला ग्रुप प्रेजेंट होता है। अब ये हमारा कार्बोक्सिल ग्रुप होता है, कौन सा होता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है। यानी कि सिंपल अगर मैं लिखूं तो ये कार्बोक्सिल ग्रुप है। अब ये पूरा जिलिक एसिड वो लास्ट में आता है। अभी हमारा क्या है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है एक हमारा, और इसका क्या फॉर्मूला होता है, सी ओ ओ एच। और इसको अगर थोड़ा सा ब्रॉड में देखें, डिटेल्स में देखें, तो ये कार्बन है ना, इसके साथ हमारा डबल बॉन्ड ओ जुड़ा होता है, और इस वाले कार्बन से अगेन यहाँ पे हमारा ओ एच जुड़ा होता है। अब थोड़ी बहुत ऑर्गेनिक तो आपको पता ही होगी कैसे क्या होते हैं, कौन सा ऑर्गेनिक होता है, क्योंकि भाई यूनिट फिफ्थ पढ़ रहे हो आप लोग, फर्स्ट तो नहीं पढ़ रहे, तो थोड़ा बहुत बेसिक तो आपको पता ही होगा। बाकी साथ के साथ मैं आपको क्लियर भी करता जाऊंगा। तो जैसे यहाँ कार्बन के साथ हमारा डबल बॉन्ड ओ जुड़ा है, तो इस वाले ग्रुप को हम यहाँ बोलते हैं कार्बोनिल ग्रुप। कार्बोनिल यानी कि कार्बन के साथ हमारा जुड़ा है तो कार्बोनिल ग्रुप हो गया। और ये वाला हमारा होता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप, यानी कि ओ एच ग्रुप हमारा एक हाइड्रोक्सी कहलाता है, और इस पूरे को हम जो है हाइड्रोक्सिल ग्रुप बोल देते हैं। तो जब ये दोनों ग्रुप आपस में हमने क्या किया, अटैच किए हैं, तो एक तरह से बोला जाए तो जो हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ना, वो हमारे इन दो छोटे छोटे ग्रुप से मिलकर बना है। एक हमारा होता है कार्बोनिल ग्रुप और एक हमारा होता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो जब इन दोनों को मिला देते हैं तब हमारा बनता है सी ओ ओ एच, और इसी को हम बोलते हैं कार्बोक्सिलिक ग्रुप। अब यहाँ पे सिंपल है कि हमारे बहुत से ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। जैसे अगर मैं एग्जांपल के लिए आपको दिखाऊं तो मान लो ये हमारा क्या है, सी एच फोर क्या है, एक हमारा मीथेन है। अब और मैं अगर आपको बोलूँ तो मान लो ये सी एच थ्री और ये हमारा सी एच थ्री, ये हमारा क्या है, एक ईथेन है। और जोड़ देते हैं, चलो ये हमारा सी एच थ्री ये हमारा सी एच टू और ये हमारा सी एच थ्री हो गया। ये हमारा क्या हो गया, प्रोपेन हो गया। तो ये हमारे क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। अब ये ऑर्गेनिक कंपाउंड क्यों है, क्योंकि हमने सिंपली बात की थी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमारे वो कंपाउंड होते हैं जिसमें हमारा कार्बन प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है, कार्बन प्रेजेंट होता है। तो ये हमारे कार्बन प्रेजेंट है, तो ये हमारे क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। अब यहाँ पे क्या है कि ये हमारा है मीथेन, ये हमारा है ईथेन और ये हमारा होता है प्रोपेन। अब मैं क्या करता हूँ, अगर मैं थोड़ा सा किसी एक को जूम करके देखता हूँ तो ये जो हमारा कार्बन है ना, इसके साथ इस तरह से हमारे चार हाइड्रोजन जुड़े होते हैं। अब हम जोड़ देते हैं, चलो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब यहाँ पे हमको पता है कि अगर हमें जो है इसको Carboxylic acid बनाना है, यानी कि ये Carboxylic acid बनाना है, तो हमें जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ना सी ओ ओ एच वाला, ये हमें यहाँ पे अटैच करना पड़ेगा। अब कार्बन के पास सिर्फ चार ही वैलेंसी होती है, तो अगर क्या करूँ कि मैं इसको उठा के यहाँ पे जोड़ता हूँ तो किसी एक हाइड्रोजन को हटाना पड़ेगा, उसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने इस वाले को सोच लिया कि इसको मुझे हटाना है, तो जब मैं इसको हटाऊंगा तो मेरा किस तरह का कंपाउंड बन जाएगा, ये कार्बन है और ये हमारे तीन एच अभी भी जुड़े हैं, तो यहाँ पे हमारा क्या है, सी एच थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे जो इसको हटा दिया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सी ओ ओ एच को जोड़ देंगे, तो ये हमारा जुड़ गया सी ओ ओ एच। तो अब ये जो हमारा कंपाउंड बना ना, ये हमारा क्या है, ये एक हमारा Carboxylic acid है। ऐसा क्यों है, क्योंकि इसमें हमारा क्या है एक्चुअल में ये जुड़ गया। तो अब अगर सिंपली हम डिफाइन करें तो Carboxylic acid हमारे क्या होता है कि these are a class of organic compounds, यानी कि ये हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं that contain a carboxylic group. यानी कि सिंपली बोले तो ये हमारा एक परफेक्ट Carboxylic acid है, क्योंकि ये हमारा एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इसका मतलब क्या है कि इसमें कार्बन प्रेजेंट है, जैसे हमारा मीथेन था, ये था, ये था, और इसमें क्या है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें हमारा एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट होता है, यानी कि जिसमें हमारा सी ओ ओ एच वाला ये ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो जब ये हमारे इसमें प्रेजेंट है ना, तो इस पूरे को हम क्या बोल देते हैं, ये हमारा हो जाता है Carboxylic acid. यानी कि अब मैं अगर सिंपली आपसे बोलूँ तो आप भी दुनिया भर के एग्जाम्पल बना सकते हो, अगर आपको Carboxylic acid के ऊपर एग्जाम्पल नहीं आते हो या आपको बनाने हो। जैसे हमारा ये सिंपल क्या है, सी ओ एच लगा हुआ है, ये आर है। अब ये हमारे एक एल्काइल ग्रुप होता है, यानी कि कार्बन की चेन होती है। अब इसमें आप चाहो तो इसको जोड़ दो, चाहो तो इसको जोड़ दो, चाहो तो इसको जोड़ दो, जितने मर्जी जोड़ते जाओगे आपका जो है एग्जाम्पल यहाँ पे कंपाउंड बनते जाते हैं। अब यहाँ पर एक बात और है, देखो ये हमारा जो आर है ना, ये एक्चुअल में हमारे एक एल्काइल ग्रुप है। एल्काइल का मतलब क्या होता है, जो हमारे नॉर्मल ये लाइन वाले स्ट्रक्चर होती है। अब अगर मैं क्या करूँ, इस एल्काइल जो आर है ना, इसकी जगह अगर मैं कोई सर्कुलर वाला यानी कि क्लोज रिंग वाला कोई एरोमेटिक कंपाउंड अगर जोड़ दूँ तो, तो सिंपल सी बात है कि अगर मैं इसको क्या करूंगा, यहाँ पे जोड़ दूंगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एरोमेटिक Carboxylic acid हो जाएगा, यानी कि ये हमारा एराइल वाला हो जाएगा। एराइल को हम एरोमेटिक बोलते हैं, तो ये एरोमेटिक Carboxylic acid हो जाएगा। और अगर वहीं इसकी जगह क्या है, हमारा कोई नॉर्मल सी कार्बन चेन जुड़ी हुई है, तो ये हमारा aliphatic carbon, aliphatic carboxylic acid हो जाएगा। तो सिंपली बोला जाए तो ये हमारे कार्ब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो ये वाला ग्रुप कंटेन करते हैं। और इसके अलावा ये हमारे एलिफेटिक भी हो सकते हैं जिसमें हमारा आर ग्रुप जुड़ा हो, और अगर हम इस आर ग्रुप की जगह कोई एरोमेटिक ग्रुप जोड़ दें जैसे बेंजीन वगैरह, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा एरोमेटिक हो जाता है। और ये हमारा डिफाइन करता है एल्काइल जो हमारे नॉर्मल चेन वाले थे और एराइल जो हमारे रिंग वाले थे, उन दोनों पे ये डिपेंड करता है। सिंपल सी बात है। इसके अलावा ये हमारा कॉमनली यानी कि नेचर में हमारा कॉमनली फाउंड हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्री वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे खाने वगैरह में फ्लेवरिंग एजेंट की तरह यूज़ करते हैं, कॉस्मेटिक वगैरह में स्किन केयर वगैरह बनाने के लिए, तो बहुत ऐसी जगह है जहाँ पे हमारे जो है Carboxylic acid का इस्तेमाल किया जाता है।
अब इसके एग्जाम्पल को तो जैसे तो मैंने यहाँ खुद ही बना दिए। अब देखो कार, जो Carboxylic acid है ना, आपने नोमेनक्लेचर पढ़ा होगा फर्स्ट यूनिट में, नहीं देखा हो तो भाई सीख लो, फर्स्ट यूनिट मैंने करा रखी है, कैसे क्या नाम करते हैं वो जाके चेकआउट कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे क्या है कि इसमें अगर ये हमारा है ना, तो इसमें हम इस वाले कार्बन को भी काउंट करते हैं जब हम इसका आई यू पी ए सी नेम लिखते हैं। तो यहाँ पे अगर काउंट करें तो ये वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, तो ये दो कार्बन हमारे हो गए, तो दो कार्बन के लिए हमारा ईथ वर्ड जुड़ता है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा ईथेन, क्योंकि सिंगल बॉन्ड है यहाँ पे तो ईथेन आ गया। और यहाँ पे ये सी ओ एच ग्रुप है ना, तो इसके लिए जो सफिक्स आता है वो आता है ओइक एसिड। क्या आता है, ओइक एसिड। तो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ईथेन जैसे है और इसको हम यहाँ पे ओइक एसिड जोड़ देंगे तो इसका ई हटके ओइक जुड़ जाएगा, तो इथेनोइक एसिड हमारा बन जाता है। तो एग्जाम्पल अगर आपको लिखने हो तो Carboxylic acid के एग्जाम्पल हो जाएंगे इथेनोइक एसिड, एक और कार्बन जोड़, एक और सी एच थ्री जोड़ दो प्रोपेनोइक एसिड, एक और जोड़ दो ब्यूटेनोइक एसिड, एक और जोड़ दो पेंटेनोइक एसिड। तो इस तरह आप यहाँ पे बहुत सारे बना सकते हो। भाई आप लोग यूनिट फिफ्थ में आ चुके हो, आप इस चीज़ों में प्रो हो जाने चाहिए अब तक कि आप ऐसे मुंह जुबानी ही किसी का नाम बता सकते हो, किसी का नाम बना सकते हो। तो यहाँ पे हमारे एग्जांपल जैसे हमारा प्रोपियोनिक एसिड हो गया एक दो तीन, फिर यहाँ पे ये हमारे और बड़े स्ट्रक्चर हैं, तो यहाँ पे हमारा मेलोनिक एसिड हो गया जिसमें दो हमारे ये Carboxylic acid के ग्रुप जुड़े हुए हैं, थैलिक एसिड हो गया, स्टेरिक एसिड हो गया, ओलिक एसिड हो गया। तो ये हमारे कुछ एग्जाम्पल हो गए। अब इसके अलावा ये थोड़े हार्ड लग रहे हो तो जो मैंने सिंपली आपको अभी यहाँ पे बताया, आप इस तरह के एग्जाम्पल भी यहाँ पे लिख सकते हो। अब यहाँ पे जो इसका जनरल फॉर्मूला था वो आपने यहाँ पे देख लिया है। बाकी बात करें अब स्ट्रक्चर ऑफ Carboxylic acid के बारे में, तो वही है इसका जनरल फॉर्मूला, ये आपको दिख गया होगा। और इसमें ये हमारा कार्बोनिल ग्रुप और हाइड्रोक्सिल ग्रुप दोनों से मिलकर बना होता है, जब दो ग्रुप आपने जुड़ जाते हैं, वही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। एक और बात है कि ये हमारे क्या है, इसका जो फॉर्मूला है हमारा एक, वो हमारा ये होता है C N H two N minus one C O H. तो सिंपल सी बात है, अगर वन पुट करो तो हमारा क्या हो जाएगा, कार्बन वन हो गया और इधर वन जोड़ दोगे तो टू माइनस वन, यानी कि सी एच वन यहाँ पे। तो ये हमारा वन से कंपाउंड नहीं बनेगा, आपको मिनिमम जो है दो जोड़ना पड़ेगा। तो जब आप यहाँ पे दो जोड़ते हो तो कार्बन हमारा टू हो जाता है और यहाँ पे एच कितना हो जाएगा, तो चार और माइनस एक गया तो तीन, एच टू थ्री और यहाँ पे हमारा सी ओ ओ एच हो जाएगा। तो अगर सिंपली इसको हम देखेंगे तो क्या बना है हमारे यहाँ पे C H three, C H two और सी ओ ओ एच बन गया, यानी कि हमारा यहाँ पे ये वाला जो ये हमने प्रोपेनोइक एसिड था वो हमारे यहाँ पे बन के तैयार हो गया है। बाकी एक और बात कि जो हमारा Carboxylic acid होता है ना वो पोलर नेचर का होता है, यानी कि ये हमारा वाटर सॉल्यूबल होता है, यानी कि पानी में घुल सकता है। और इसके अलावा क्या होता है कि देखो जैसे ये आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पे हमारा क्या है हाइड्रोजन प्रेजेंट है, यहाँ पे ऑक्सीजन प्रेजेंट है। अब आपको एक बात पता होनी चाहिए कि जो ऑक्सीजन है ना वो हमारा एक इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड होता है। ये मैं आपको आगे बताऊंगा कि कौन से कैसे होते हैं। बस इतना समझो कि मान लो कि ये हमारा पूरा का पूरा ग्रुप है जो मैंने यहाँ पे आपको बनाया कि ये हमारा इस तरह का ग्रुप है, ठीक है। अब मान लो इसी तरह का और एक और ग्रुप है, मान लो कोई इधर है जिसमें हमारा आर है और आर के साथ हमारा कार्बन डबल वन ओ और इधर हमारा क्या है एच जुड़ा है। तो अब मान लो कि अगर ये ऐसे दो कंपाउंड है ना, तो यहाँ पे क्या करेगा कि ये हमारा होता है हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव और ये हमारा बेसिक नॉर्मल है। तो यहाँ पे क्या है कि ये हमारा क्या करेगा, इस वाले कार्बन के हाइड्रोजन को क्या करेगा अट्रैक्ट, यानी कि इसके लोन पेयर को अपनी तरफ खींचता है और ये क्या करेगा इसके लोन पेयर को अपनी तरफ खींचता है। और ये जो बॉन्ड बनते हैं ना ऐसे क्रॉस में नहीं बनेंगे, सीधे सीधे बनते हैं, समझ लो आप। तो ये जो बनते हैं ना इसको हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग बोलते हैं। तो ये जो कंपाउंड है ना हमारा Carboxylic acid वाले, ये पोलर नेचर के होते हैं, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है, आपस में, यानी कि सेम ही हमारा Carboxylic acid है जो आपस में ग्रुप में मिलकर बनाता है।
और बाकी इनके जो बीच का एंगल है वो लगभग हमारा 120 डिग्री होता है। ये सिंपल इसकी कुछ बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। बाकी वही है कि एक हमारा ये होता है नॉर्मल आर और ये है तो ये हमारा इसको रिप्लेस करके ये हमारा पूरा बन जाता है एल्काइल ग्रुप में। जैसे यहाँ पे मैंने अभी क्या किया था, मैंने ये जो मीथेन है ना, ये वाला सी एच फोर है, जैसे मान लो ये आर है तो आर का एक एच था, इसको मैंने रिप्लेस करके इसकी जगह मैंने ये जोड़ दिया था, तो ये जब मैंने जोड़ दिया तो हमारा बन गया आर सी ओ ओ एच, ये हमारा बन गया। तो ये हमारा इसका स्ट्रक्चर हो गया। अब इसके नॉर्मल क्लेचर के बारे में बात करें तो इसमें दो तरह की नेमिंग चलती है। एक होती है कॉमन सिस्टम, यानी कि जो हमारा एसिड कहाँ से है उस बेस पे, जैसे हमारा Acetic acid है तो ये हमारा कॉमन है और ये विनेगर से आता है। विनेगर का एक्चुअल नेम होता है एसिटियम, और जो हमारा सिरका होता है ना, उस सिरका के अंदर हमारा Acetic acid पाया जाता है, जो नॉर्मल आप यूज़ वगैरह करते हो। फिर हमारा फॉर्मिक एसिड हो गया, तो ये हमारे चींटियों से मिलता है, जो मतलब फॉर्मिका होती है, तो उसी से इसका फॉर्मिक एसिड नाम आ गया। अब यहाँ पे जो आईयूपीएसी सिस्टम आता है उसमें हम ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाएंगे क्योंकि ये आता नहीं है, बस आपको समझाने के लिए कि हमारा लास्ट में ओइक एसिड हम यहाँ पे जोड़ देते हैं। तो जैसे हमारा ये है, तो नंबरिंग में एक और चीज़ है कि हम इसमें ये वाला भी काउंट करते हैं। तो जैसे वन टू हो गया तो ये हमारा इथेन हो गया, और इसमें हम ओइक एसिड जोड़ देंगे तो इथेनोइक एसिड हो गया। ये वाला सिंबल है हमारा, तो ये हमारा मीथेनोइक एसिड हो गया, क्योंकि इसमें सिर्फ एक कार्बन हमारे यहाँ पे जुड़ जाता है। और इनको हम जो है आईयूपीएसी में ही कुछ और नाम से बोल सकते हैं। जैसे हमारा ये है तो ये हमारा पूरा ये हमारा Carboxylic acid है, और इसका नाम बस हम एज ए सब्स्टिट्यूट जोड़ देते हैं, यानी कि हम इसको एज ए इसको हम प्राइमरी ले लें तो ये पहले नंबर पे क्या हमारा मिथाइल ग्रुप है, तो हमारा हो जाएगा मिथाइल Carboxylic acid. अब इसमें मान लो हम इधर ले लें, <clears throat> मान लो ये हमारा है तो ये हमारा इथाइल ग्रुप है, और ये इसको हम मेन पकड़े तो हमारा हो जाएगा इथाइल Carboxylic acid. तो इस तरह से भी जो है हम इसका नाम वगैरह रख सकते हैं। ये इसलिए मैंने आपको बताया क्योंकि कभी भी कोई भी कंपाउंड आप देखते हो तो आप उसका नाम आराम से रख सको। जैसे ये है एक दो, तो ये हमारा इथाइल Carboxylic acid बोलते हो, या इसको प्रोपेनोइक एसिड हम बोल सकते हैं यहाँ पे। अब अगर इसकी क्लासिफिकेशन के बारे में बात करें तो ये मेनली डिवाइड होती है तीन टाइप्स में, यानी कि सिंपल बोले मोनो Carboxylic acid, यानी कि कोई भी हमारा कंपाउंड है उसमें सिर्फ एक हमारा ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है तो ये हमारा मोनो Carboxylic acid हो गया। अब मान लो कि यहाँ पे ये था, जैसे इसमें मैंने इसको हटा के ये जोड़ा था, अब मैं क्या करूँ इस वाले को हटा के यहाँ पे भी एक मैं Carboxylic acid जोड़ दूँ तो ये हमारा हो जाएगा डाई Carboxylic acid, यानी कि यहाँ पे क्या है दो हमारे ग्रुप हैं इसके जुड़ गए, और मैं क्या करूँगा अब यहाँ पे चारों ही जोड़ दूँ, यानी कि दो से ज़्यादा जोड़ दूँ तो हमारा हो जाएगा ये पॉली Carboxylic acid, यानी कि यहाँ पे मल्टीपल हमारे कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट होते हैं तो ये हमारा आ जाएगा पॉली Carboxylic acid. अब आता है हमारी आज की वीडियो का सबसे ज़्यादा most important topic, acidity of carboxylic acid. तो ये ना एक रीजनिंग टाइप क्वेश्चन होता है। इसका मतलब क्या होता है, आपको कोई रिएक्शन वगैरह कुछ ऐसा नहीं करना, आपको बस ये प्रूव करना है कि जो Carboxylic acid है ना वो हमारा एसिडिक होता है नेचर में, और एसिडिक होने के बावजूद ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग एसिड में आ जाता है। मैंने क्या बोला था, वैसे स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन ऑर्गेनिक वाले केस में ये हमारा as a strong acid denote किया जाता है। तो सिंपल बात की जाए तो Carboxylic acid को पहले आप जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा पहले आप इसको डिफाइन कर देना कि are class of organic compound that contain a carboxylic group, ये पूरा होता है, ठीक है। इसके अलावा जो Carboxylic acid होते हैं उनका नेचर एसिडिक होता है नेचर में। अब इसको कैसे बोलोगे, क्योंकि जब इसको हम डिसोसिएट करते हैं पानी के साथ में तो ये हमारा H positive ion को रिलीज करता है। और जब अगर आपको याद हो, नहीं याद होगा तो आप सीनियर में पढ़ोगे कि एक हमारे थे आरहेनियस, तो साइंटिस्ट थे हमारे, तो अकॉर्डिंग टू आरहेनियस उन्होंने ये डिनोट किया था कि जैसे मान लो हमारा एक ये बीकर है और इसमें पानी भरा हुआ है, तो मान लो कि ये हमारा बीकर है और इसमें पानी भरा हुआ है। अब मैंने कोई सा सब्सटेंस लिया और वो मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो जब मैं इसके अंदर डालूंगा तो इसका होगा डिसोसिएशन, यानी कि टूटेगा। अब अगर ये टूट रहा है ना, तो टूटते टाइम अगर इसने क्या किया कि H पॉजिटिव आयन को रिलीज कर दिया ना, तो भाई साहब ये एसिड है, क्योंकि H पॉजिटिव आयन हमारा वही कंपाउंड रिलीज करता है जिसके पास क्या होता है, H पॉजिटिव मतलब एसिड होता है, वही कंपाउंड हमारा H पॉजिटिव आयन को रिलीज करता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारा HCl है, तो सबको पता है कि HCl एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। जब इसको पानी के साथ हम इसकी ब्रेकडाउन करवाते हैं, डिसोसिएट करवाते हैं, तो H पॉजिटिव आयन हमारा H positive plus Cl negative में टूटता है। तो ये भी हमारा जो है H पॉजिटिव आयन को दे रहा है। तो इसको देने की वजह से क्या है कि HCl भी हमारा एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। तो इसी को चेक करने के लिए हमने क्या किया कि हमने अपने Carboxylic acid की करवाई डिसोसिएशन। तो जब हमने इसकी डिसोसिएशन करवाई तो यहाँ पे हमने देखा कि ये हमारा क्या टूट रहा था, R C double one O, और यहाँ पे इसने ओ में टूट गया तो ओ नेगेटिव हो गया। लेकिन ओ से अलग होने के बाद क्या है कि इसने यहाँ पे हमें क्या दे दिया, H पॉजिटिव आयन दे दिया भाई साहब। और H पॉजिटिव आयन हमारा एक प्रोटॉन होता है। तो जैसे ही हमको दिखा कि इसने जो हमारा Carboxylic acid है इसने क्या किया कि जैसे ही इसने ब्रेकडाउन होने के बाद इसने H पॉजिटिव आयन तोड़ दिया, हम समझ गए कि भाई साहब ये तो एसिड है। और इसको हमने प्रूफ करने के लिए कहते हैं ना, जैसे लॉ वगैरह में कोई सा उधर से उठाते हैं और उसमें से अपने कंस्टिट्यूएंट में से निकालते हैं, वैसे ही हमने यहाँ पे आर्हेनियस का कंसेप्ट यूज कर लिया कि इनके अकॉर्डिंग क्या था कि अगर कोई सब्सटेंस H पॉजिटिव आयन को रिलीज करता है तो वो एसिड होता है। तो हमने इसी को यूज करके कहा कि हमारा जो Carboxylic acid है वो डिसोसिएट होने पर H पॉजिटिव आयन को रिलीज करता है, तो ये भी हमारा क्या है, एक एसिड होता है। तो हमने सिंपल यहाँ पे बोल दिया। तो ये हमारा एसिड क्यों है, क्योंकि ये H पॉजिटिव आयन को रिलीज कर रहा है। अब इसके बाद बात आती है यहाँ पे इसकी एसिडिटी की। एसिड है ये प्रूफ कर दिया, एसिडिक नेचर है ये प्रूफ कर दिया, लेकिन इसकी एसिडिटी कितनी है, यानी कि ये कितना ज़्यादा एसिड होता है। तो इसके लिए पहले आप एक मूल मंत्र याद कर लो जो बिल्कुल आपका कभी नहीं बदलेगा। कोई भी कंपाउंड हमारा है, मान लो ये है, तो उसकी जो स्टेबिलिटी है ना, उसकी क्या स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा होगी, उसकी स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा होगी वो कंपाउंड हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एसिडिटी की। यानी कि जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी उसकी जो एसिडिटी है वो उतनी ही ज़्यादा होगी। यानी कि सिंपल सी बात है, कोई भी कंपाउंड हो, चाहे वो बेसिक के केस में हो चाहे वो एसिड के केस में हो, अगर कोई कंपाउंड है उसकी जो स्टेबिलिटी है वो जितनी ज़्यादा है उसका जो एसिडिक नेचर है वो हमारा उतना ही ज़्यादा होता है। ये बात आपको दिमाग में डाल के रख लो, बिल्कुल याद करके रख लो। तो देखो अब यहाँ पे क्या हो रहा था कि जब हमारा Carboxylic acid टूटा था ना, डिसोसिएट हुआ था, तो उसने यहाँ तो सही दिया जिससे प्रूफ हो गया, लेकिन जो इसने दूसरा वाला पार्ट दिया ना, इसको हम बोलते हैं कार्बोक्सिलेट आयन बोलते हैं। और वैसे अगर कोई भी तो डिसोसिएट होता है तो जो दूसरा वाला हमारा पार्ट है जो प्रोटॉन के अलावा होता है उसको हम कंजुगेट बेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कंजुगेट बेस बोलते हैं, बेस बोलते हैं एक्चुअल में। तो ये हमारा क्या है, कार्बोक्सिलेट आयन है। अब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पे अब आपको जरूरत है एक एग्जाम्पल की। तो एग्जाम्पल के लिए ये समझो, यहाँ पे तो एग्जाम्पल के लिए मान लो कि यहाँ पे दो दोस्त थे और वो क्या कर रहे थे, किसी सामान को दोनों मिलकर उठा के रखे थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है हमारा। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि अब चेक करना है कि भाई ये हमारा कितना स्ट्रांग है कि नहीं है। तो हमने क्या किया, मान लो इस वाले दोस्त को हटा दिया, जैसे मान लो यहाँ पे हमारा एच फोर्टी वन रिलीज हो गया, तो अब जो सामान है ना वो सारा का सारा इस वाले यानी कि एक वाले दोस्त के ऊपर आ गया, सिंपल सी बात है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि ये जो हमारा दोस्त है ना, ये इस सामान को कितने अच्छे से संभाल के रखा है, यानी कि इसके ऊपर एक लोड आ गया हमारा, मान लो ये नेगेटिव चार्ज है जैसे, तो इसके ऊपर आ गया।
अब ये इसको कितना अच्छे से संभाल के रख रहा है, अगर ये इसको मेंटेन करके रखा है, इसको गिरा नहीं रहा है, इसके यानी कि इतना सामान होने के बाद भी अगर ये स्टेबल है, यानी कि ये खड़ा हुआ है, गिर नहीं रहा, तब हम बोलेंगे कि ये जो चीज़ है ना ये हमारी क्या है, स्ट्रॉन्ग है, यानी कि ये ताकतवर है, ये स्टेबल है। तो यहाँ पे आप मतलब समझ पा रहे हो कि जो हमारा Carboxylic acid है ना, इसने क्या किया कि ये टूटा और इसने एच पॉजिटिव आयन को अलग कर दिया। अब जब ये अलग हो गया तो यहाँ पे क्या होगा, ये पूरा एक कार्बोक्सिलेट आयन बन गया और इसके ऊपर जो नेगेटिव है ना वो एक तरह से इसके ऊपर एक चार्ज चढ़ गया, यानी कि यहाँ पे एक नेगेटिव में चला गया, इसके ऊपर एक चार्ज है, यहाँ पे क्या है, एक चार्ज चढ़ा हुआ है। अब अगर इसके ऊपर चार्ज चढ़ा हुआ ये है, इसके बावजूद भी अगर ये जो हमारा कार्बोक्सिलेट आयन है अगर ये स्टेबल रहता है, यानी कि अपने आप को संभाल लेता है, तब हम बोलेंगे कि जो Carboxylic acid है वो हमारा काफ़ी अच्छा एसिडिक नेचर में, क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी हमारी क्या है, हाई है। यानी कि सिंपल बोला जाए तो अपने आप को डिसोसिएट करने के बाद जो बचा हुआ आयन है वो कितना स्टेबल है उस पर डिपेंड करता है इस पूरे कंपाउंड की स्टेबिलिटी। यानी कि अगर ये हमारा जितना ज़्यादा स्टेबल होगा हमारा कंपाउंड उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा। यानी कि दो फैक्टर थे, जो हमारा एच पॉजिटिव था उसने उसका काम खत्म हो गया, उसने बता दिया हाँ भाई ये एसिडिक है, यानी कि वो रिमूव होकर बता दिया। अब हमारा बचता है ये, तो ये जो हमारा बचा है, क्योंकि इसमें केवल एच पॉजिटिव आयन तो गया, बाकी सारा कुछ तो हमारा यहीं पे है, जो कार्बन की चेन है और सारा कुछ हमारा, तो ये अपने आप को कितना ज़्यादा स्टेबल रख पाता है उसी पर डिपेंड करती है इसकी एसिडिटी। अब ये जितना अच्छा, जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उतनी ही ज़्यादा हमारी इसकी स्टेबिलिटी हो जाएगी, और जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी हो जाएगी वो तो आपको पता ही है गुरुमत कि जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी हो जाएगी हमारा वो कंपाउंड उतना ही ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा। तो अब अगर हमें पता करना है कि Carboxylic acid जो है वो कितना ज़्यादा एसिडिक है, तो हमें पता करना पड़ेगा कि जो कार्बोक्सिलेट आयन है ना ये कितना ज़्यादा स्टेबल होता है। तो इसकी स्टेबिलिटी को पता करने के लिए हम यहाँ पे जब हमने इसको पता लगाया तो हमने देखा कि इसमें क्या होती है, हमारी प्रेजेंट होती है रेजोनेंस। क्या प्रेजेंट होती है, रेजोनेंस प्रेजेंट होती है। तो ये जैसे हमारा आर है और इसके साथ कार्बन ये है और यहाँ पे डबल बॉन्ड के साथ ये उधर जुड़ा है और इधर हमारा ओ यहाँ पे जुड़ा हुआ है। ये नॉर्मल है जो हमारा ये बचा था, नॉर्मल ही है ना। अब आपको पता होगा कि जो ऑक्सीजन होता है ना उसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं लोन पेयर। क्या प्रेजेंट होते हैं, लोन पेयर। तो इसके साथ हमारे ये लोन पेयर हो गए, इसके साथ लोन पेयर हो गए। तो अब इन लोन पेयर होने की वजह से क्या होता है कि इन दोनों में प्रेजेंट होती है रेजोनेंस, यानी कि एक तरह से कंजुगेशन हो जाता है। अब ये दो सब वर्ड क्या होते हैं ना, ये वैसे आपको डिटेल्स में जो है थर्ड सेम में पता चलेंगे। अभी बस इतना समझ लो कि मान लो जैसे हमारा ये है, तो ये हमारा पहलवान है, बहुत अच्छा पहलवान है, और इसने क्या किया कि जब वो थकने लग गया तो उसने एक तरकीब निकाली। उसने क्या किया कि थोड़ी देर के लिए उसने क्या किया, इस सामान को अपने इस वाले हाथ पे पकड़ लिया और ये हाथ से उसने थोड़ा सा आराम कर लिया, रिलैक्स कर लिया, थोड़ा सा इससे कम सपोर्ट दिया, इससे आराम कर लिया। और जब ये वाला हाथ थक गया तो उसने क्या किया, अब इसको रिलैक्स दिया और उसने then जो है इस वाले हाथ का यूज़ कर लिया। यानी कि एक एक करके वो क्या कर रहा है कि वो अपने आप को स्टेबल बना रहा है। एक बार वो है पाँच दस मिनट मान लो इस हाथ से संभाल लेता है, पाँच दस मिनट इस हाथ से संभाल लेता है। वही काम यहाँ पे हो रहा है कि ये जो नेगेटिव चार्ज है ना हमारा, ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, तो ये हमारा होने लगता है चेंज, यानी कि इसमें हो जाती है रेजोनेंस, ये नेगेटिव चार्ज हमारा चला जाता है देन इस वाले ऑक्सीजन के पास में। तो अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारा नेगेटिव चार्ज इधर था, इस वाले केस में देखोगे तो नेगेटिव चार्ज हमारा इधर है। तो अब क्या हो रहा है कि इससे हमारा किसी भी एक एटम के ऊपर हमारा प्रेशर या फिर लोड नहीं पड़ता है और बारी बारी से जो हमारा नेगेटिव चार्ज है वो इधर से उधर, उधर से इधर ट्रांसफर होता रहता है। और इस ट्रांसफर होने की वजह से क्या होता है कि जो हमारा ये पूरा कंपाउंड है ये हमारा स्टेबल रहता है, यानी कि ये परेशान होता ही नहीं है, इस पर कोई लोड प्रेशर आता ही नहीं है, अपने आप को स्टेबल रखता है। तो इसने स्टेबल रखने के लिए क्या किया कि यहाँ से जो नेगेटिव चार्ज है वो हमारा पोजीशन चेंज करता रहता है, और जब पोजीशन चेंज करेगा तो हमारा डबल बॉन्ड भी चेंज हो जाता है। जैसे मान लो अगर नेगेटिव हमारा इधर जाएगा तो इसका डबल बॉन्ड हमारा इधर आ जाता है, जैसे इधर हुआ नेगेटिव हमारा इधर चला गया और इसका डबल बॉन्ड हमारा इधर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर से हमारा होगा कि अब जो नेगेटिव वो वापस अपना इस वाले पे आएगा तो इसका जो डबल बॉन्ड है वो भी वापस हमारा इधर चला जाएगा, तो फिर से हमारा ये क्या है इस कंडीशन में चला जाएगा, देन इस कंडीशन में। तो इस तरह यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा इस तरह ये ट्रांसफर करते रहते हैं, और इस ट्रांसफर होने की वजह से क्या होता है हमारा कोई सा भी ऑक्सीजन यहाँ पे मतलब थक ही नहीं पाता, उसे कोई दिक्कत ही नहीं होती और वो अपने आप को स्टेबल रखता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारा कार्बोक्सिलेट आयन है ना वो हमारा काफ़ी ज़्यादा स्टेबल हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उसके बाद हमारी रेजोनेंस प्रेजेंट है और रेजोनेंस की वजह से जो हमारा ये डिलोकलाइज होता रहता है, ये जो प्रोसेस है ना इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है उधर, इसको हम बोलते हैं डीलोकलाइजेशन, यानी कि एक जगह से डिलीट होकर दूसरी जगह लोकलाइज हो रहा है, दूसरी जगह पहुंच जा रहा है। तो ये हमारी डीलोकलाइजेशन हो जाती है और इस वजह से ये अपने आप को स्टेबल रखता है। और इसी वजह से जो इसकी स्टेबिलिटी है वो हमारी काफ़ी अच्छी खासी होती है और इसकी स्टेबिलिटी जितनी अच्छी होती है हमारा ये कंपाउंड उतना ही ज़्यादा एसिडिक होता है। तो ये थोड़े से टिगडम हो जाते लिखना, तो मैंने इसीलिए सिंपल आपके लिए लिखा कि ये हमारा पहले इंट्रोडक्शन, ये एसिडिक होता है क्योंकि ये एच हमारा रिलीज करता है और इसको प्रूफ किया हमने आरहेनियस कंसेप्ट से जो इसके अकॉर्डिंग ये होता है और ये हमारा ये आयन देता है। तो अगर ये जितना इसकी एसिडिटी पता करनी है तो हमें इसकी स्टेबिलिटी पता करनी पड़ेगी। तो हमने जब इसकी स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा होगी हमारा जो एसिडिक कैरेक्टर है वो उतना ही ज़्यादा होगा। तो इसकी स्टेबिलिटी हमने देखा तो ये हमारा रेजोनेंस की वजह से क्या है अपने आप को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखता है, स्टेबल रखता है और उसकी स्टेबिलिटी हाई होने की वजह से जो हमारा एसिड ये हमारा बिहेव करता है एज अ स्ट्रॉन्ग एसिड, यानी कि ये ऑर्गेनिक में एज अ स्ट्रॉन्ग एसिड की तरह जो है अपने आप को बिहेव करता है। और इसके अलावा ये पूरा हमारा ये आप यहाँ समझ गए होंगे। इसके अलावा और रीजन देखे जाए तो जो Carboxylic acid है ना वो हमारा बी के एसिड होता है और इसका जो पी के वैल्यू हमारी होती है एक, ये आपने हेंडरसन एसिड इक्वेशन वगैरह पढ़ी होंगी, नहीं पढ़ी तो इनऑर्गेनिक में आप लोगों ने पढ़ी होगी, तो उसमें इसकी वैल्यू टेन पॉइंट माइनस फोर से माइनस फाइव यानी कि चार से पाँच के बीच होती है पी के वैल्यू। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो पी के वैल्यू है ना ये हमारी जितनी कम होगी, यानी कि पी के वैल्यू जितनी कम होगी उसकी जो एसिडिटी है वो उतनी ही ज़्यादा होगी, और पी के वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी एसिडिटी उतनी कम होगी। तो यहाँ पर जो पी के वैल्यू वो चार से पाँच के बीच होती है, तो इसीलिए, और जो Acetic acid है ना हमारा जो मेन एसिड है उसकी फोर पॉइंट सेवन सिक्स है, तो इसीलिए ये हमारा क्या अच्छा खासा स्टेबल होता है और एसिडिक होता है। इसके अलावा ये हमारा इसमें जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है ये भी हमारे इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड होते हैं, इसी वजह से ये और एसिडिक रहता है। इसके अलावा बात करें तो एक और टॉपिक आता है कि why carboxylic acid are more acidic than alcohol. Alcohol से क्यों एसिड है? तो पहला रीजन तो ये है कि जो हमारा पी के वैल्यू है ना वो हमारी एसिडिक यानी कि जो Carboxylic acid है उसके लिए चार से पाँच के बीच रेंज कर रही है, लेकिन जो अल्कोहल है ना उनके लिए भाई चौदह से सोलह के बीच रेंज कर रही है। और हमें पता है कि जितनी कम पी के वैल्यू होगी कोई सबस्टांस की जो एसिडिटी है वो उतनी ही ज़्यादा होगी। तो Carboxylic acid की एसिडिटी हमारी क्या है काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि ये चौदह से सोलह के बीच है, ये चार से पाँच है, तो इसकी एसिडिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। सेकंड रीजन क्या है कि जो अल्कोहल है उसमें भाई रेजोनेंस नहीं होता है, बहुत ही कम होता है, लेकिन जो हमारा ये था जिसमें हमने अभी देखा कि कितना मस्त तरीके से यहाँ पे रेजोनेंस चल रहा है, ये डिलोकलाइज होते जा रहे हैं आपस में और हमारा जो ये स्टेबल ज़्यादा होता है। तो ये रीज़न आपको पता चल गए। अब हमारा यहाँ पे टॉपिक आता है effect of substituent on acidity of carboxylic acid.
तो अब देखो, हमने ये पता कर लिया कि जो Carboxylic acid है वो एसिडिक क्यों होते हैं और वो एसिडिक इतने ज़्यादा क्यों होते हैं। ये सारी बात आपको पता चल गई क्योंकि वो जानना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे हमारे दो तरह के ग्रुप होते हैं जो एसिडिटी को अफेक्ट करते हैं। एक हमारे होते हैं इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप और एक होते हैं इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप। रिलीजिंग को हम डोनेटिंग ग्रुप भी बोलते हैं। अब इनके नाम से ना पहले इनका काम समझ लो। इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप का मतलब होता है कि ये विदड्रॉ करता है। विदड्रॉ आपने रुपए निकालना सीखा होगा। तो जैसे मान लो कि ये हमारा कोई भी एक कंपाउंड है मान लो, तो अगर हम इसमें इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जोड़ देते हैं तो वो क्या करेगा, वो इससे खींचेगा इलेक्ट्रॉन को, क्या करेगा वो इससे खींचेगा, यानी कि इससे वापस लेगा। सिंपल दिख रहा है। अब अगर वहीं पे हम इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा देते हैं तो ये डोनेट करता है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे क्या है, ये इस इलेक्ट्रॉन को और इसको डोनेट करेगा और देगा। अब मेरा आपसे सिंपल क्वेश्चन है, मान लो ये बंदा यहाँ पे अकेला खड़ा है और मेहनत कर रहा है। अब एक हमारे यहाँ पे बंदा आता है, वो क्या करता है, वो कहता है कि ला भाई इसके ऊपर मैं मेरा भी बैग पकड़ लेता हूँ, मैं इसके ऊपर एक और बैग रख देता हूँ। तो अब ये बंदा पहले से बहुत परेशान है, अनस्टेबल है, मतलब स्टेबल तो है लेकिन बहुत ही दिक्कत कर रहा है, इस हाथ से उस हाथ से ऐसे ले लेके कर रहा है। अब इसके ऊपर आप क्या कर दो, एक बैग और रख दोगे तो इस बंदे को क्या दिक्कत होगी और ये अपने आप को मतलब बहुत ही ज़्यादा परेशान होने लगेगा। सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे जो हमारे होते हैं इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग या फिर डोनेटिंग ग्रुप, ये एक्चुअल में क्या करते हैं कि पहले से जो हमारा ये पूरा का पूरा ग्रुप है कार्बोक्सिलेट आयन है, क्योंकि इसी की स्टेबिलिटी पे हमारी Carboxylic acid की एसिडिटी डिपेंड करती है, तो यहाँ पे पहले से एक नेगेटिव चार्ज है। अब जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या रिलीजिंग ग्रुप है ना, ये क्या करेंगे, ये इसको इलेक्ट्रॉन और देते हैं। तो जब ये इसको इलेक्ट्रॉन और देंगे, अब पहले से बोझ है उस पर ऊपर से और बोझ चढ़ा दो तो इसकी स्टेबिलिटी हमारी कमी होगी ना, ऑब्वियसली बात है। तो अगर वही सिंपल सा बात है कि अगर इसकी स्टेबिलिटी हमारी कम होगी तो हमारी एसिडिटी भी क्या है, ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। यानी कि सिंपल बात करें तो जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या रिलीजिंग ग्रुप है, इन्होंने एक्चुअल में क्या किया कि ये इसको इलेक्ट्रॉन और दे रहे हैं, और इलेक्ट्रॉन और देने का मतलब क्या है कि इसके ऊपर लोड प्रेशर और बढ़ा रही हैं, और जब प्रेशर और ज़्यादा बढ़ाएंगे तो इसकी जो एबिलिटी है, स्टेबिलिटी है, वो हमारी कम होगी, और अगर स्टेबिलिटी कम होगी तो हमारी एसिडिटी भी कम हो जाएगी। यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग या डोनेटिंग ग्रुप है वो एक्चुअल में क्या करें, वो इस वाले कंपाउंड जो हमारा कार्बोक्सिलेट आयन है इसकी एसिडिटी को डिक्रीज कर रहे हैं, यानी कि कम कर रहे हैं। यहीं पर बात करें अगर इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप के बारे में, तो विदड्रॉ का मतलब होता है लेना। अब जैसे मान लो इसके ऊपर ये बोझ है, अब क्या हो कि मान लो यहाँ पे एक दोस्त और आ जाता है, वो कहता है यार बहुत देर से परेशान है, वो कहता है ला भाई थोड़ा सा बैग मुझे पकड़ा दे। तो उसने क्या किया, उसने यहाँ पे आया और उसने भी थोड़ा सा सामान जो है इस पर हाथ लगा दिया यहाँ पे। तो सिंपल क्या है कि उसने क्या किया, इसकी दिक्कत परेशानी को अपने पास ले लिया। तो अगर वो इसको शेयर करेगा तो ये जो दोस्त पहले मान लो दो घंटे खड़े हो पाता, अब क्या होगा कि अगर इसको मदद मिल गई ना तो ये और चार घंटे खड़ा रहेगा, क्योंकि अब इसको क्या एक हेल्प मिल चुकी है। तो वही यहाँ पे जो विदड्रॉइंग ग्रुप है वो क्या करेंगे, जो यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज है उसको ये वापस अपने पास लेने का सोचते हैं, पूरा अपने आप खींचते हैं। तो अगर ये एक्स्ट्रा चार्ज इनके पास से चला जाएगा तो ये हमारे क्या है और ज़्यादा स्टेबल होने लगेंगे। तो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप एक्चुअल में क्या करेंगे कि ये इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ा रही हैं, और अगर स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो एसिडिटी भी हमारी बढ़ती है। तो दोनों ग्रुप में हमने देखा कि जो एसिडिटी है Carboxylic acid की हमारी, वो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जो हमारे ये वाले हैं ये इसकी एसिडिटी को बढ़ाते हैं, लेकिन ये हमारे क्या करें उसकी एसिडिटी को कम कर देते हैं। बाकी यहाँ पे एक टर्म और समझ लो, उसका नाम होता है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का मतलब क्या होता है, कोई कितना गाढ़ा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का जहाँ मतलब है कि जो हमारे कंपाउंड है इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या है, यानी कि इस पर कितना इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है।
तो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग क्या कर रहा है कि इससे इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, विदड्रॉ कर रहा है, तो वो क्या करता है, वो इस की इलेक्ट्रॉन जो डेंसिटी है उसको डिक्रीज करता है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज करके इसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज स्टेबिलिटी को बढ़ा देगा और acidity को बढ़ा देता है। ये क्या कर रहा है, ये और इलेक्ट्रॉन दे रहा है, पहले से उसके इलेक्ट्रॉन है, ये और इलेक्ट्रॉन देगा तो इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यानी कि इलेक्ट्रॉन की क्षमता एक्चुअल में क्या होगी, वो बढ़ेगी। और जितना ज़्यादा इस पर इलेक्ट्रॉन रहेगा, जितना ज़्यादा मान लो सिंपल है इसके ऊपर बोझ रहेगा, वो उतना ही ज़्यादा अनस्टेबल रहेगा और जितना ज़्यादा अनस्टेबल उतना ही ज़्यादा उसकी acidity कम हो जाएगी। जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा acidity, जितनी कम स्टेबिलिटी उतनी कम acidity. अब दोनों के एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे हुए हैं। जो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप है हमारे, वो जैसे हेलोजन्स होते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, और NO2 group, cyanide group हमारा यहाँ पे कार्बो कार्बोनिल ग्रुप, ये हमारे सब क्या होते हैं, विदड्रॉइंग ग्रुप हैं जो इसकी acidity को बढ़ाएंगे। यानी कि अगर मान लो ये आर है और इस आर की जगह अगर ऐसा कोई और भी ग्रुप हम यहाँ कार्बो एल्काइल तो जुड़ना ही है, लेकिन कहीं पे सब्सटीट्यूट में हम क्या करते हैं, इनमें से कोई फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन कोई ऐसा ग्रुप जोड़ देते हैं तो हमारी इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, acidity बढ़ जाएगी। वहीं विदड्रॉइंग में हमारे एल्काइल ग्रुप आते हैं, R C S four C S ये वाले, हाइड्रोक्साइल ओ एच ग्रुप आते हैं, अमीनो ग्रुप आते हैं, ईथर ग्रुप आते हैं। अगर इनमें से कोई यहाँ पे जुड़ जाएगा इसकी चेन वगैरह में तो इसकी जो स्टेबिलिटी है वो हमारी कम हो जाएगी, acidity कम हो जाएगी। तो ये सिंपल फंडा आप यहाँ पे समझ गए होंगे। अब हमारा एक आता है यहाँ पे टॉपिक inductive effect. कौन सा टॉपिक आता है? inductive effect आता है हमारा। तो एक्चुअल में जो आप लोगों ने अभी पढ़ा था ना, ये वही है हमारा, यानी कि उसी का एक हमारा रूप होता है। अब मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। तो इसमें क्या होता है कि जैसे मान लो ये हमारे कंपाउंड है C H three C H two C L. अब आपने अभी ये देखा कि जो सी एल है ना वो हमारे एक इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप होता है, यानी कि ये हाईली इलेक्ट्रॉन निगेटिव कंपाउंड होते हैं। इलेक्ट्रॉन निगेटिव कंपाउंड का मतलब क्या होता है कि ये अपनी तरफ क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को खींचते हैं। जो मैंने आपको बताया कि ये इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप में क्या होता है कि ये जो हमारे एग्जाम्पल जैसे फ्लोरीन क्लोरीन ये है और ये है, तो ये हमारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन निगेटिव कंपाउंड होते हैं जो अपनी तरफ क्या कर रहे हैं, यहाँ से अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींच रहे थे। तो यहाँ पे जो हमारा क्लोरीन है, एग्जाम्पल आपने यहाँ भी देखा होगा, ये इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप होता है। तो ये क्लोरीन क्या करेगा, ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींच के रखता है। अब अगर मान लो जरूरत नहीं है, जैसे यहाँ पे तो जरूरत है, यहाँ पे नेगेटिव था तो ये इसको खींच लेगा, लेकिन अब मान लो यहाँ पे जरूरत नहीं है ना, तो उस टाइम ये पार्शियली खींच के रखता है अपनी तरफ, पार्शियली शिफ्ट करके रखता है। अब जैसे एग्जाम्पल मान लो ये है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, ऐसे खींचेगा। तो जब इसमें से खींचेगा तो इस पर हो जाएगा नेगेटिव चार्ज, क्योंकि इसने यहाँ से खींच लिया, इस पर एक तरह से एक रेड हो गया, और इधर हमारा हो जाता है पॉजिटिव चार्ज की यहाँ पे हमारी क्या होगी, कमी हो गई। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो गया, तो ये हमारा हो गया ऐसा वाला, और यहाँ पे हमारा कम हो गया तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज चल गया। अब इसने भी जब इधर से खींच रहा है तो इससे भी खींचेगा, तो इस पर हमारा थोड़ा सा और कम पार्शियल चार्ज लगता है, यानी कि पॉजिटिव पॉजिटिव लगता है। तो ये जो हमारा इफेक्ट होता है ना, जिसमें हमारा जो इलेक्ट्रॉन हमारा इधर वाला एटम है वो अपनी तरफ क्या कर रहा है, वो पार्शियली चार्ज को खींच लेता है, तो इसी वाले पूरे फंडे को, इफेक्ट को हम inductive effect बोलते हैं। और ये inductive effect हमारे किन के द्वारा लगाया जाता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम या कंपाउंड के द्वारा एक्चुअल में लगाया जाता है। और वही बात है कि इसमें हमारे जो सिग्मा बॉन्ड होते हैं वो एक्चुअल में इस तरह से हमारे ट्रांसफर होते हैं। ये सिग्मा बॉन्ड आपको दिख रहे होंगे, और ये दो तरह के होंगे, प्लस आई इफेक्ट और प्लस नेगेटिव इफेक्ट, यानी कि आई नेगेटिव और आई पॉजिटिव। तो आई पॉजिटिव इफेक्ट एक्चुअल में क्या होगा, inductive effect पॉजिटिव होना। तो इसमें हमारे बेसिकली इन्वॉल्व होते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या फिर रिलीजिंग ग्रुप, जो हमने यहाँ पे देखे थे।
यानी कि आई पॉजिटिव इफेक्ट वो हैं जो हमारे inductive effect को बढ़ाने का काम कर रही हैं, और ये बेसिकली क्या करेंगे कि ये हमारे इलेक्ट्रॉन को रिलीज कर रही हैं, डोनेट करते हैं, और अगर रिलीज डोनेट करेंगे तो ये स्टेबिलिटी को हमारे गिरा देते हैं। और आपको सिंपल पता होगा यहाँ पे जो अभी मैंने आपको दिखाया कि स्टेबिलिटी हमारी जितनी कम, हमारी acidity उतनी ज़्यादा। लेकिन एक और चीज़ आप याद रखना, अगर हम सॉरी स्टेबिलिटी हमारी जितनी कम, हमारी acidity भी उतनी कम, स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा acidity उतनी ज़्यादा, स्टेबिलिटी जितनी कम acidity उतनी कम। अब आपको बताऊंगा कि एसिड और बेस ये हमारे एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक साथ दोनों नहीं आ सकते, ये अपोज में ही चलेंगे। तो अब मान लो कि स्टेबिलिटी हमारी कम हो रही थी तो acidity भी कम हो रही थी, लेकिन acidity जितनी कम होगी ना हमारे उस कंपाउंड की बेसिसिटी उतनी ज़्यादा बढ़ती है। यानी कि हमने यहाँ देखा कि स्टेबिलिटी हमारी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है acidity के साथ में, लेकिन जो स्टेबिलिटी है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है हमारी बेसिसिटी के साथ में। अब यहाँ पे क्या है कि स्टेबिलिटी जो हमारी थी वो डिक्रीज हो रही थी, तो इस वजह से क्या है हमारी बेसिसिटी यहाँ पे बढ़ जाती है और एक acidity हमारी गिर जाती है। प्लस इन माइनस ई इफेक्ट में देखेंगे तो इसमें हमारे इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप आते हैं, और ये एक्चुअल में क्या करते हैं, ये हमारी स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं। तो ये एक्चुअल में क्या करेंगे, acidity को हमारी बढ़ाएंगे, और acidity अगर बढ़ेगी तो बेसिसिटी हमारी कम हो जाएगी। तो मूल मंत्र हमारा यही है कि स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमारी acidity के, इसको याद कर लो। और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप अगर लगता है तो वो हमारा क्या करेगा, जैसे यहाँ पे लगेगा पूरा, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हमारा एक्चुअल में क्या कर रहा है, बेसिसिटी को बढ़ाता है, acidity को कम करेगा, और विड्रॉइंग ग्रुप हमारा acidity को बढ़ाता है, बेसिसिटी को कम करेगा। एग्जाम्पल आपको यहाँ सब दिख रहे होंगे यहाँ पे। तो ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और ये आपको मार्क्स के अकॉर्डिंग लिखना है। अगर मान लो सात नंबर में आया उसमें आया तो यहाँ से आप इन्वॉल्व करके यहाँ तक पूरा लिख सकते हो। ये पूरा बहुत मोर देन इनफ है। दस नंबर के अकॉर्डिंग भी आप थोड़ा बहुत लैंग्वेज वगैरह बना बना के लिख के आ सकते हो। और अगर पूरा पंद्रह करीब आता है तो ये inductive effect वाला भी आप यहाँ साथ में जोड़ देना। और इसका कंक्लूजन भी मैंने लिख दिया कि इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप है वो हमारी acidity को बढ़ाता है और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हमारा acidity को कम करता है। और ये inductive effect के दो पहलू है, क्या होता है ये सारी बातें मैंने बता दी, दो नंबर के अकॉर्डिंग भी हो गया। तो अब हमारे यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक आता है क्वालिटेटिव टेस्ट। अब देखो ये जो क्वालिटेटिव हमारे टेस्ट होते हैं ना, ये बेसिकली एक्चुअल में आइडेंटिफिकेशन टेस्ट होते हैं। अब जैसे मान लो कि यहाँ पे हमारा कोई कंपाउंड है, ये सिंपल सा कंपाउंड है हमारा। अब क्या है कि अगर मुझे इसकी बात करनी क्वालिटेटिव तो मुझे पता लगाना है कि ये एक्चुअल में कंपाउंड है कैसा। अब यहाँ पे हमें तीन जगह ये टेस्ट करने पड़ेंगे। पहला होगा Carboxylic acid के लिए, सेकंड होगा हमारा ईस्टर के लिए, एंड थर्ड होता है हमारा अमाइड्स के लिए। तो ईस्टर अमाइड्स हमारे आउट ऑफ सिलेबस तो नहीं है, मतलब ये समझ लो कि आ गए यार कहीं से कवरेज क्षेत्र से बाहर के, तो एग्जाम में कई बार आ जाते हैं, तो इसीलिए मैंने इनका नाम यहाँ पे लिख दिया कि ऐसा ना हो कि आपको कुछ नहीं पता है। और जो Carboxylic acid है इसको मैंने डिटेल्स में अच्छे से कराया हुआ है। तो यहाँ पे इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे तीन टेस्ट हमारे होंगे जो मेन Carboxylic acid के बारे में होते हैं। पहला हमारा होता है लिटमस टेस्ट। तो इसमें क्या होता है कि जैसे मान लो हमारा कोई सॉल्यूशन है ये वाला, तो अगर इसमें क्या होता है कि हम ब्लू लिटमस वाला इसमें डिसॉल्व करते हैं और अगर वो ब्लू हमारा रेड में कन्वर्ट हो जाता है तो हमें ये पता लग जाता है कि इसके अंदर जो हमारा सॉल्यूशन है ना वो हमारा एक एसिड सॉल्यूशन है। तो हम यहाँ पे Carboxylic acid लेते हैं और अगर वो सब्सटेंस को हमने यहाँ पे इसने ब्लू से रेड कर दिया तो हमें इतना पता लग जाएगा कि ये एसिड है, और अगर एसिड है तो ये Carboxylic acid भी हो सकता है। सेकंड टेस्ट हमारा आता है सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट। अब ये मेनली हमारा इसी के लिए काम आएगा कि इसमें क्या होता है कि हम क्या करेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट का एक एक्वा सॉल्यूशन लेते हैं और उसके साथ हम क्या करेंगे, Carboxylic acid को ऐड करेंगे। तो जब हम इसको ऐड करते हैं ना तो हमारी यहाँ पे सी ओ टू गैस निकलती है। अब इसको कैसे पता करना है, तो मान लो हमने यहाँ पे एक बीकर वगैरह लिया और उसमें हम इसकी पूरी रिएक्शन कराएंगे। एक्वा से यहाँ पे हमने ये सोडियम बाइकार्बोनेट डाल दिया और यहाँ पे कार्बन Carboxylic acid डालेंगे। तो जब यहाँ पे हम चेक करेंगे कि अगर इसकी सी ओ टू गैस यहाँ से इवॉल्व हो रही है, यानी कि गैस इस तरह आपको निकलती हुई दिखेगी, तो अगर गैस यहाँ से निकलती हुई दिख रही है तो समझ लो कि हमारा ये Carboxylic acid ही था जो हमारा हमने ये वाला डाला था। और अगर गैस नहीं निकलती है सी ओ टू तो मतलब समझ लो कुछ तो गड़बड़ है दया। थर्ड हमारा आता है ester फॉर्मेशन टेस्ट। तो इसमें हम ester बनने की कहानी होती है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसी तरह मान लो हमने chemical reaction कुछ ले लिया और यहाँ पे हमने क्या किया, अल्कोहल रखा सी टू एच ओ फाइव। अब यहाँ पे जो हमें डाउट है, यानी कि इसको हम चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम Carboxylic acid को डालते हैं और डाल के हम यहाँ पे कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर की में रिएक्शन होती है, तो यहाँ पे ester हमारा बनता है। तो अब अगर मान लो कि ये हमारा सही था, यानी कि Carboxylic acid ही होगा, तो यहाँ पे हमारा ester बन जाएगा। और ester बनने को हम पहचानेंगे कैसे, तो हमें एक मीठी मीठी सी स्मेल आएगी, बहुत ही मीठी, जैसे फ्रूट्स की आती है। तो अगर ऐसी स्मेल आती है जहाँ पे हमें कुछ मीठी मीठा लगता है तो हम समझ जाएंगे कि ये हमारा ester बन चुका है। और ester बना है इसका मतलब क्या है कि हमारी रिएक्शन थी थी दया, कुछ भी गड़बड़ नहीं है, सारा कुछ ठीक था, यानी कि ये हमारा Carboxylic acid ही होगा। तो इन तीन रिएक्शन की मदद से हम पता लगाते हैं कि जो हमारा सब्सटेंस है जिस पर हमें डाउट है वो है कि नहीं है। अब हमारे आते हैं यहाँ पे esters के लिए। तो esters के लिए हमारे बेसिकली तीन टेस्ट हैं और ester का फॉर्मूला आपको ये पता होगा। तो पहला हमारा आता है हाइड्रोक्सिमिक एसिड टेस्ट। तो इसमें हम ester को क्या करेंगे, अगर हम हाइड्रोक्सिमिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमें पर्पल कलर दिखाई देता है। तो अगर हमें पर्पल कलर दिखाई दे जाए तो समझ लो कि हमारा ये क्या है, ester ही है। सेकंड हमारा आता है KOH solution. तो इसमें हम ester को जो है KOH solution के साथ रिएक्ट करवाते हैं, तो अगर उस टाइम पे हमारा जो कलर है वो येलो हो जाए तो समझ लो कि हमारा KOH solution, ये हमारा जो ester ही है। थर्ड हमारा आता है ब्रोमीन वाटर टेस्ट। तो इसमें हम ester को क्या करेंगे, ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्ट करवाएंगे। तो ब्रोमीन वाटर हमारा जो अगर उसका कलर यानी कि डी कलराइज हो गया, वो कलरलेस हो गया, तो समझ लो कि हमारा ये ester था। अगर ऐसा नहीं होता तो वो हमारा ester नहीं होगा। अब अमाइड्स के लिए बात करें तो अमाइड्स के लिए एक्चुअल में क्या है, ये हमारा पूरा फॉर्मूला है, यानी कि यहाँ पे हमारा एन एच टू जुड़ जाता है, बाकी सब रिमूव हो गए। इसके लिए हमारे चार टेस्ट हैं। पहला होता है नाइट्रस एसिड टेस्ट। अगर हम जो अमाइड्स है उसको रिएक्ट करवाते हैं नाइट्रस एसिड के साथ में, तो अगर हमारा रेड कलर शो हो जाता है तो समझ लो हमारा ये अमाइड्स है, नहीं होता तो समझ लो अमाइड्स नहीं है। S C L solution test देखें तो यहाँ पे हम अमाइड्स को क्या है अमोनियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करवाते हैं, एस सी एल सॉल्यूशन। तो अगर हमारा व्हाइट प्रेसिपिटेट बन जाता है, सॉरी अमोनियम क्लोराइड की, यानी कि हम अमाइड्स को यहाँ पे एच सी एल के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं, जब इसके साथ रिएक्ट करेगा तो अगर व्हाइट पीपीटी हमारी अमोनियम क्लोराइड की बन जाती है तो समझ लो हमारा ये अमाइड्स था, वरना नहीं था। क्यू एस सॉल्यूशन में बात करें तो अमाइड्स हमारा क्यू एस सॉल्यूशन को कोई भी अफेक्ट नहीं करेगा, जैसा था वैसा ही रहेगा। ब्रोमीन वाटर में देखें तो अगर अमाइड्स हम ब्रोमीन वाटर से रिएक्ट करवाते हैं तो डी कलर यानी कि वो कलरलेस हो जाए तो समझ लो यहाँ पे अमाइड्स है, वरना कुछ तो गड़बड़ है दया। तो इस वाले चैप्टर से एक acidity वाला टॉपिक हमारा और यहाँ पे हमारा inductive effect वाला और ये क्वालिटी, ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो हमने यहाँ पे कवर कर लिए यहाँ पे। तो अब हमारे कुछ टॉपिक आते थे method of preparation, chemical reaction, physical properties. तो वैसे ये स्टार्टिंग में कवर करने थे, लेकिन ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाई एग्जाम में चांस है, इतने सारे कंपाउंड है तो किसी के आ सकते हैं, चांस है, तो इसलिए इसको मैंने लास्ट में कवर किया। तो आप इनको देखो सबको।
तो अब हम बात करते हैं अपने next topic method of preparation of carboxylic acid, यानी कि हमारा जो Carboxylic acid है वो बनता कैसे है। तो पहले आप इस तरह बल्क में लिख सकते हो। तो हमारे लगभग यहाँ पे छः से सात तरीके हैं, वैसे और भी थे, आठ नौ रिएक्शन थी, हमें वही थोड़ा कम ही करना है, इतना भी ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑर्गेनिक वैसे भी हमारा अपने यहाँ भाई रिएक्शन से पेज कब भर जाएंगे ना आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसमें ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा बल्क बढ़ाना है, थोड़ी सी लैंग्वेज लिख दो, थोड़ी रिएक्शन लिखो, आपका ऑटोमेटिक पेज भर जाता है। तो यहाँ पे हमारे टोटल आठ मेथड हमने लिखे हैं। पहला हमारा आता है बाई ऑक्सीडेशन ऑफ एल्डिहाइड। तो सिंपली अगर यहाँ बात करें बाई ऑक्सीडेशन ऑफ एल्डिहाइड, तो देखो यहाँ पे क्या है कि हमने एल्डिहाइड को इसे ग्रुप लेना है और उसकी हमें ऑक्सीडेशन करवा देनी है। तो जब हम इसकी ऑक्सीडेशन करवाएंगे तो हमारा जो है Carboxylic acid फॉर्म हो जाता है। और इसकी रिएक्शन भी इसी तरह करनी कि when aldehyde oxidise in the presence of oxidising agent, कोई ना कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो चाहिए तभी तो हम इसकी ऑक्सीडेशन करवाएंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है पोटेशियम परमैंगनेट या नाइट्रिक एसिड वगैरह का भी ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे पोटेशियम परमैंगनेट लिया है और उसके साथ जब हम इसकी ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो हमारे ये Carboxylic acid में प्रोड्यूस कर देता है। अब यहाँ पे सिंपल अगर एग्जांपल ले लें तो जैसे मान लो ये हमारा एसिटल्डिहाइड है और इसके साथ हमने ये एसिटल्डिहाइड है हमारा क्या है C H three C H O. जो एल्डिहाइड होता है ना, जैसे हमारा Carboxylic acid की पहचान है कि आपको ये ग्रुप मिलेगा, उसी तरह जो एल्डिहाइड है ना उसकी पहचान है कि आपको सी एच ओ ये वाला ग्रुप मिलेगा। कौन सा मिलेगा? सी एच ओ ग्रुप आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज मत हो जाना, ऐसा मत सोचना कि ये सी है और इसके साथ हमारा ओ एच जुड़ा है, ना ना ना। यहाँ पे क्या होता है कि ये कार्बन है ना, इसके साथ हमारा डबल बॉन्ड में ही ओ जुड़ा होता है, लेकिन जो एच है वो हमारा इस कार्बन के साथ डायरेक्टली जुड़ा होता है और बाकी इधर होता है। तो कार्बन की एक दो तीन चार वैलेंसी हो जाती है। तो ये जो हमारा ग्रुप होता है ना, ये होता है हमारा एल्डिहाइड ग्रुप। कौन सा होता है ये? सी डबल बॉन्ड ओ और सी के साथ इधर एच जुड़ा होता है। तो ये हमारा होता है कौन सा? एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड में जैसे ही हम यहाँ पे के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करवाते हैं, ये जो हमारा है ना यहाँ पे एक और हमारा ओ, यानी कि ये सिंपल देखा जाए तो जैसे हमारी एच था इसमें, तो इस एच को रिप्लेस करके हमारा ओ एच जुड़ जाता है। तो एच को रिप्लेस करके अगर ओ एच यहाँ पे जुड़ जाएगा तो हमारा क्या बन जाएगा, यही तो बन गया सी डबल वन ओ, ये तो हमारा सेम ही है, बस यहाँ पे एच लगा था तो इस एच को रिप्लेस करके हमारा ओ एच लग जाता है ऑक्सीडाइज में, और यही हमारा होता है सिंपल। और अगर आपको थोड़ा सा इनिशियल बेस पे याद हो तो जो हमारा ऑक्सीडेशन था ना, उसकी डेफिनेशन ही क्या होती थी, oxidation is a removal of hydrogen, यानी कि हाइड्रोजन की जब रिमूव करवा देते तभी हमारी वो ऑक्सीडेशन कहलाती है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन हमारा रिमूव हो जाता है और ओ एच हमारा ऑक्सीजन यहाँ पे एक जुड़ रहा है और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, यही हमारा ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पे हम इसमें से क्या करेंगे, सी डबल ओ एच ये है, तो हमारे यहाँ से क्या होगा, एक एच ये रिमूव हो गया और इसकी जगह हमारा ओ एच जुड़ जाता है। तो यही हमारा पूरा कहलाता है यहाँ पे ऑक्सीडेशन ऑफ एल्डिहाइड। तो इससे हमने क्या किया, एसिटल्डिहाइड से हमने Acetic acid यहाँ पे फॉर्म कर दिया। सेकंड रिएक्शन हमारी आती है by addition of primary alcohol, यानी कि प्राइमरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन, सॉरी ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पे भी हमने एग्जांपल के लिए प्राइमरी अल्कोहल में हमने इथेनॉल ले लिया। अब ये प्राइमरी क्यों है, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पे क्या है हमारा ये जुड़ा होता है ओ एच ग्रुप, तो ये प्राइमरी हमारा हो गया सिंपल। और यहाँ पे क्या है ये है, तो इसमें हम ऑक्सीडेशन करवाते हैं in the presence of oxidising agent, कौन सा, K two C R two O seven, ये हमारा पोटेशियम डाइक्रोमेट है। तो इसमें भी सेम हमारा क्या होगा कि यहाँ पे हमारा ये जो हमारा प्राइमरी अल्कोहल है जो आपको यहाँ दिख रहा होगा, तो यहाँ पे ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हमारे क्या होता है, रिमूव हो जाता है और इसकी जगह हमारा क्या है, यहाँ कार्बन की जगह डायरेक्टली ओ जुड़ जाता है। तो हमारा क्या बन जाता है, सी एच थ्री और सी डबल वन ओ और ओ एस। तो इस तरह हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है कि प्राइमरी अल्कोहल को जब ऑक्सीडाइज करवा रही है तो हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, ऑक्सीजन जुड़ रही है और इस वजह से हमारे ये Acetic acid यहाँ पे फॉर्म हो जाता है, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। सिंपल ही है, कुछ नहीं, बस आपको एक रिएक्शन करनी है और कैसे हो रहा है वो मैं आपको बता ही दे रहा हूँ। थर्ड हमारा आता है बाई हाइड्रोलिसिस ऑफ नाइट्राइल्स। तो नाइट्राइल्स हमारे एक्चुअल में वो कंपाउंड होते हैं जिसमें सी ट्रिपल बॉन्ड एन ये हमारा प्रेजेंट होता है। तो जो सी एन वाला ग्रुप है ना, इसी को हम नाइट्राइल्स यहाँ पे बोलते हैं। तो अब नाइट्राइल्स की हाइड्रोलिसिस करवानी है। हाइड्रोलिसिस का सिंपल मतलब होता है कि इसमें हम क्या करेंगे, पानी को जोड़ देंगे। हाइड्रो मतलब होता है वाटर और लिसिस मतलब होता है ब्रेकडाउन। तो जब हम यहाँ पे पानी की एडिशन करवाते हैं तो इसका हमारा हो जाता है ब्रेकडाउन, यानी कि ये टूट जाता है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही हम इसमें पानी की रिएक्शन करवाएंगे, ये हमारा पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, टूट जाएगा यहाँ से हमारा। तो बस सिंपली हमारा क्या होगा, ये वाला एन हमारा टूट जाएगा और एन टूट के हमारा इधर एन एच फोर बना लेगा, जो इससे हाइड्रोजन मिलेंगे, और इसमें जो ऑक्सीजन हमारे दो है ना, सी ओ टू हो गए, तो दो ऑक्सीजन एक हमारा इधर जुड़ जाएगा और एक हमारा इधर जुड़ जाएगा और हमारा बन जाता है C H three C O H, यानी कि Acetic acid हमारे यहाँ भी फॉर्म हो जाता है। जो हमारा Carboxylic acid है ना, उसका जो मेन हमारा पहला मतलब कंपाउंड बोल सकते हो, वो हमारा होता है Acetic acid. तो वही हमारा यहाँ भी फॉर्म हो जाएगा। तो नाइट्राइल्स का ब्रेक हाइड्रोलिसिस पढ़ लिया। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन आती है बाई ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन्स। तो एल्कीन्स में वो है जहाँ पे हमारा डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। तो यहाँ भी जैसे ही हम इसकी ऑक्सीडेशन करवाते हैं, हम पोटेशियम परमैंगनेट का यूज करेंगे के एम एन ओ फोर और वाटर यहाँ पे हम यूज करेंगे, तो उससे क्या होगा, इनकी ब्रेकडाउन हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे क्या होता है कि ये हमारा यहाँ से ब्रेक होता है, यानी कि जो एल्किन ग्रुप है वो यहाँ से टूट कर ये सी एच थ्री इधर आ जाएगा सी, और इसके साथ हमारा हाइड्रोजन में से क्या होगा, ओ ओ एच ग्रुप जुड़ जाएगा, और इसके साथ भी हमारा क्या होगा, सेम यहाँ पे ओ एच ग्रुप जुड़ जाता है। तो इस तरह हमारा, और ये कैसे टूटता है पानी आपको पता होगा, एक ओ एच पॉजिटिव में और एक ओ एच नेगेटिव में, इस तरह टूटता है। तो एक एच हमारा इधर चला जाएगा, एक ओ एच इधर चला जाएगा, और हमारा फाइनली जो है Acetic acid यहाँ पे फॉर्म हो जाता है। बाकी हमारी नेक्स्ट रिएक्शन आती है बाई हाइड्रोलिसिस ऑफ ईस्टर। अब देखो जो ईस्टर्स होते हैं ना, ये बेसिकली हमारे कौन से ग्रुप होते हैं, जैसे हमारा ये आर है, ये हमारा कोई भी ग्रुप है, तो इसके साथ ये कार्बन है, इसके साथ डबल वन ओ है, तो यहाँ पे हमारा एक ओ और एक हमारा आर, ये जुड़े होते हैं। इनको हम एल्कॉक्सी ग्रुप बोलते हैं। कौन सा बोलते हैं, एल्कॉक्सी ग्रुप। और ये हमारे नॉर्मल एल्काइल ग्रुप जो होते हैं, कार्बन की चेन थी वो थी। तो ये हमारे होते हैं एक्चुअल में ईस्टर्स होते हैं। तो यहाँ पे हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है ब्रेक डाउन करना, और यहाँ पे हम पानी की मदद से क्या करेंगे, इस हाइड्रोलिसिस यानी कि इसके टूट, इसको तोड़ने वाले हैं। तो अब यहाँ पे क्या होता है, सिंपल देखो, ये हमारा क्या है, जो ईस्टर है इसको हम बॉईल करेंगे। बॉईल मतलब पानी का, गर्म पानी में यहाँ पे हम बॉईल करेंगे, गर्म करेंगे, और इसमें क्या मिलाते हैं हम, एक्वस एन ए ओ एच मिला देते हैं। तो जब एक्वस एन ए ओ एच मिलता है तो ध्यान से देखो, ये हमारा इथाइल एसीटेट एक ईस्टर है। कौन है, इथाइल एसीटेट एक ईस्टर होता है। ये हमारा आर ग्रुप, ये हमारा ओ आर यानी कि एल्कोक्सी ग्रुप है, और ये सी वो है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से ये टूटेगा। अब ध्यान से देखो, ये एन ए ओ एच है, तो इसका एन ए हमारा क्या होगा, यहाँ पे आके जुड़ जाता है, और इसका सी टू एच फाइव और ओ एच ये हमारा जुड़ के अलग हो जाता है। तो अब देखो, ये जो पूरा था हमारा C H three C O ये हमारा और ये ओ और इसके बाद ये एन ए ग्रुप ये हमारा जुड़ के यहाँ पे बन गया, ये हमारा बन गया C H three C O N. अब जो सी टू एच फाइव था ना, वो यहाँ पे है और ओ एच के साथ मिलकर इसने अल्कोहल बना लिया। तो इनकी रिएक्शन जब हुई तो यहाँ पे हमें एक सोडियम एसीटेट मिलता है C H three C O N A और यहाँ पे हमें एल्को इथेनॉल हमारे जो है बाहर निकल जाता है। अब अगेन यहाँ पे क्या होता है कि इसको फिर हम एसिड के साथ ट्रीट करवाते हैं। तो एसिड में हम लेते हैं एच सी एल और एच सी एल के साथ हम इसकी जब रिएक्शन करवाते हैं, ध्यान से देखो C H three C H three C O H है। अब ये जो एन ए है ना, ये नॉर्मली क्या करेगा, एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा, तो एन ए हमारा सी एल के साथ लगेगा, एन ए सी एल और हमारा बन जाता है एन ए सी एल जो नमक होता है, और ये जो एच है ना, ये हमारा यहाँ पे इसको रिप्लेस कर देता है, तो एच हमारा लग जाएगा यहाँ पे, तो हमारा क्या बन जाएगा C H three C O H बन जाएगा, और ये भी हमारा क्या एक Acetic acid होता है। तो यहाँ पे ईस्टर में क्या हो रहा है कि जब ईस्टर को हम यहाँ पे मतलब हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो पहले बॉयल करवाएंगे एन ओ एच के साथ में, तो हमारे ये एन ए हमारा यहाँ पे जुड़ जाता है और ये इथेनॉल हमारा बाहर निकल जाता है, तो सोडियम एसीटेट बन जाता है। Then इसको फिर से हम एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो एच सी एल के साथ करवाएंगे तो एन ए हमारा सी एल, एच सी एल में सी एल के साथ मिलकर एन ए सी एल नमक बनाएगा साल्ट, और जो एच है वो हमारे इस एन ए की जगह यहाँ पे यहाँ पे अटैच हो जाता है और हमारा बन जाता है Acetic acid. तो ये हमारी हो गई फिफ्थ रिएक्शन। अब सिक्स हमारी आती है कार्बोक्सिलेशन ऑफ ग्रिग्नार्ड रिएक्शन। अब जो ग्रिग्नार्ड रिएक्शन है ना, ये बेसिकली हमारे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पे डिपेंड करती है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमारा होता है आर एम जी एक्स। अब ये बनता कैसे है, तो ये हमारे जैसे आर एक्स, कोई भी हमारा एक एक्स ग्रुप है, हेलोजन वगैरह वाला यहाँ पे है, और आर हमारा एल्काइल ग्रुप है। तो सिंपल समझ गए ना, एक्स हमारा हेलोजन होता है, जैसे क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो ये हमारे होते हैं एक्स ग्रुप, और ये हमारा आर होता है एल्काइल ग्रुप, यानी कि C H three, C H four, ऐसा कोई भी होगा। तो ये हमारा जब एम जी के साथ रिएक्ट करता है तो ये हमारे in the presence of ether, ether की प्रेजेंस में ये आर एम जी एक्स बनाता है, जिसको हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बोलते हैं। ये काफ़ी जगह यूज होता है, तो ये बन गया, ठीक है। आर हमारा कोई C H four, C C two H ऐसा कोई कंपाउंड होगा, एम जी हमारा मैग्नीशियम और एक्स हमारा कोई भी हेलोजन है, क्लोरीन, फ्लोरीन, एक्शन। Then हम क्या करेंगे, इसको ट्रीट करवाते हैं सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में। तो जब ये रिएक्ट करवाता है तो आर से हमारा जो एम जी एक्स है ना, ये हमारा अलग थोड़ा सा जुड़ जाता है ओ एक्स की जगह। तो क्या हो रहा है देखो, आर, अब ये कार्बन लग गया हमारा, और कार्बन के साथ सी ओ टू को अगर देखा जाए तो सी ओ टू कैसा होता है, सी डबल वन ओ, और यहाँ पे हमारा तो सिंपली हमारा कार्बन के साथ क्या है, यहाँ पे डबल बॉन्ड से एक ये ऑक्सीजन, एक ये ऑक्सीजन, इस तरह हमारे जुड़े होते हैं। वैसे ये इस साइड होते हैं, मतलब आमने सामने होते हैं, तो इस तरह होते हैं। बाकी ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर भी होता है। तो अब क्या होता है कि ये हमारा इसके साथ ये करेगा तो आर हमारा क्या करेगा, एक इसके साथ तो नॉर्मल है, एक इसके साथ क्या करेगा, आर एक बॉन्ड इधर जोड़ देगा और इधर ओ के साथ में ये एम जी एक्स अलग से जुड़ जाता है। तो देखो क्या हुआ, आर और ये कार्बन हमारा मिल गया, डबल वन ओ सीधा है, और ये वाले ऑक्सीजन के साथ क्या हुआ है, एक ऑक्सीजन हमारा मतलब यहाँ पे एम जी एक्स हमारा जुड़ जाता है, ठीक है। तो इस तरह हमारा ये पूरा फॉर्म हो जाता है। अब क्या होता है, then again हम इसकी हाइड्रोलिसिस करवाते हैं। क्या करवाते हैं, हाइड्रोलिसिस। तो हम यहाँ पे पानी के साथ इसका ब्रेकडाउन करवाएंगे। तो जब हम तोड़ते हैं यहाँ पे तो ये एम जी समझिए ना, ये हमारा अलग निकल जाता है, और इसका जो ओ एच है वो हमारा यहाँ पे, मतलब इसका जो एच हमारा एक बाहर निकला है वो हमारे यहाँ पे जुड़ जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, R C double one O, और यहाँ पे जो ओ है उसके साथ हमारा ये एच जुड़ जाता है, तो ओ एच बन जाता है। ये हमारा हो जाता है Carboxylic acid. अब इसमें कोई भी सी एच थ्री जोड़ दो तो हमारा Acetic acid हो गया, और इस तरह आप यहाँ पे कंपाउंड बना सकते हो।
अब हमारा नेक्स्ट और आखिरी रिएक्शन आती है कॉच रिएक्शन। तो इसको हम जो है कार्बोक्सिलेशन ऑफ एल्कीन्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Carboxylation of alkenes. तो एल्कीन्स एक्चुअल में क्या होता है कि एल्कीन्स को हम यहाँ पे हीट करवाते हैं कार्बन मोनोक्साइड के साथ में, सीओ के साथ में, और इसके बाद इसको हम मतलब स्टीम करवाते हैं, एक पूरा हमारा प्रेशर क्रिएट करते हैं 300 से 400 डिग्री के सेल्स में, और in the presence of phosphoric acid. तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे हमारा ये इथाइलिन है मान लो एग्जाम्पल के लिए, और ये इथाइलिन हमारा जो यहाँ पे है, या सिंपल हम इसको इथीन भी बोल सकते हैं, तो इसको अब इसके साथ हम रिएक्शन करवाएंगे तो यहाँ पे क्या होता है कि ये हमारा पूरा जुड़ता चला जाएगा, यानी कि ये बॉन्ड हमारा एक ब्रेक हो गया, सी एच थ्री हो जाएगा, यहाँ सी एच टू हो जाएगा, यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे ओ एच हमारा इससे जुड़ जाता है, यानी कि ये तीनों चीज़ आपस में जुड़ रही हैं। इसका हमारा सी एच थ्री हो गया देखो, और यहाँ एक बॉन्ड हो गया, यहाँ सी एच टू हो गया हमारा, और ये हमारा कार्बन जुड़ा, और ये डबल बॉन्ड ओ था, और इधर से हमारा ये ओ एच आ जाता है, और इसका जो ये हमारा कैसे टूटता है, ये टूटता है एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव में, तो ये ओ एच नेगेटिव हमारा इधर लग गया और जो एस था वो हमारा इधर चला गया, क्योंकि यहाँ पे हमारा सी एच थ्री हो गया। तो इस तरह ये तीनों हमारे आपस में मिलने के बाद इस तरह हमारा क्या बनाते हैं, प्रोपियोनिक एसिड बना देते हैं, यानी कि तीन हमारे यहाँ पे वन टू थ्री करके पूरा एक Carboxylic acid फॉर्म कर देते हैं। तो ये तीनों ही आपस में जुड़ रहे हैं इस कॉच रिएक्शन में, और इसमें हो रही है कार्बोक्सिलेशन ऑफ एल्कीन। एल्कीन हमारा ये है, और कार्बोक्सिलेशन इसलिए बोला है क्योंकि इसमें सी ओ टू हमारा पूरा, सॉरी सी ओ हमारा पूरा ऐड हो रहा है यहाँ पे। चलिए तो अब हम बात करते हैं अपने next topic chemical reactions of carboxylic acid के बारे में। तो वैसे तो हम इनको chemical properties के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि अब हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा Carboxylic acid है ना, वो एक्चुअल में क्या क्या रिएक्शन शो करेगा, यानी कि कैसे बना था अब तक ये हमने जाना, यानी कि रिएक्शन होकर हमारी ये बन रही है। आप ये समझो कि आपके सिलेबस में दो बातें आपको याद रखनी है, एक होता है मेथड ऑफ प्रिपरेशन और एक होता है केमिकल रिएक्शन। अब जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन है ना, इसमें क्या होता है कि मान लो हमारा ए से बी मिलके हमारा यहाँ पे सी बन रहा है, तो ये हमको पता होता है कि हमारा बनना क्या है, Carboxylic acid बनना है। लेकिन जो केमिकल रिएक्शन होती है इसमें क्या होता है कि हमारे यहाँ पे हमें स्टार्टिंग मटेरियल पता है कि Carboxylic acid होगा, लेकिन बाद में वो रिएक्शन करके क्या बना रहा है ये हमको यहाँ पे नहीं पता होता है। तो आपके लिए यहाँ पे दो फायदेमंद चीज़ें होती है, आपको एक ये पता होता है, एक ये पता होता है, बस आपको याद करना होता है कि यहाँ पे क्या और कैसे एक्चुअल में, और वो भी आपको नाम से पता चल जाता है। जैसे हमारा था हाइड्रोलिसिस ऑफ ester था या कुछ भी था, तो वहाँ हमने देखा कि हाइड्रोलिसिस ऑफ ester है तो उससे ब्रेक डाउन करके इसको यहाँ बना देंगे। कहीं पे अगर ऑक्सीडेशन है तो मतलब वहाँ पे ऑक्सीजन का एडिशन होगा, हाइड्रोजन का रिमूवल होगा। तो इस तरह आप इन केमिकल रिएक्शन को बहुत ही अच्छे से याद कर सकते हो। तो अब हम बात करें chemical reaction of carboxylic acid के बारे में, तो वैसे बहुत सारी थी, लेकिन हमने सिंपल यहाँ पे जो है पांच रिएक्शनों को इन्वॉल्व किया है। पहला आता है साल्ट फॉर्मेशन, जिसको हम न्यूट्रलाइजेशन बोल देते हैं, एक एक करके सभी को देख ही लेते हैं। तो पहली हमारी होती है साल्ट फॉर्मेशन। तो इसमें मेनली क्या है कि जो हमारा Carboxylic acid है ना, वो एक एसिड होता है, और अगर एसिड हमारा बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो वो क्या फॉर्म करेगा, न्यूट्रलाइज ही तो हो जाएगा, तो वो फॉर्म करता है हमारे साल्ट को और वाटर को। तो वही हमारी होती है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो इसमें एग्जांपल जैसे हमारा Carboxylic acid है, जब हम इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करवाते हैं जो एक हमारा बेस होता है, तो यहाँ पर सिंपली क्या होगा कि यहाँ पर ये एच हमारा क्या करेगा, इस एच ओ एच के साथ मिलकर क्या करेगा, एच टू ओ फॉर्म करेगा और ये एन ए हमारा यहाँ पे लग जाता है। तो हमारे यहाँ पे बन जाता है सोडियम कार्बोक्सिलेट। और ये जो सोडियम कार्बोक्सिलेट है ना, ये एक्चुअल में हमारा एक बेस मतलब एक साल्ट होता है एक्चुअल में, क्योंकि यहाँ पे ये आपको क्या है पॉजिटिव देने करता है, हमारा एक साल्ट फॉर्म यहाँ पे कर देता है। तो ये सोडियम कार्बोक्सिलेट बन गया। सेकंड हमारी आती है फॉर्मेशन ऑफ एसाइल हैलाइड्स। तो एसाइल हैलाइड्स की यहाँ पे हमारी फॉर्मेशन होती है अगर हम Carboxylic acid को फॉस्फोरस हैलाइड के साथ रिएक्ट करवाते हैं। तो फॉस्फोरस हैलाइड हमारा पी सी एल फाइव है और इसको क्या कर, जैसे हमारा ये Carboxylic acid हो गया सिंपल, जब हम इसके साथ रिएक्ट करवाते हैं तो इसका जो हमारा सी एल है ना, वो सी एल हमारा इस वाले एच को रिप्लेस कर देगा और यहाँ पे आके लग जाता है। इस पूरे ओ एच को इसने हटा दिया। तो यहाँ पे R C double one O और यहाँ से ओ एच हमारा हट के यहाँ पे सी एल जुड़ गया। अब जो ओ एच हटाए ना, उसमें से क्या होगा कि एक ओ हमारा लग जाता है यहाँ पे, कहाँ पे लग गया, इस वाले पी ओ यहाँ पे, यहाँ पे लग गया ओ, ठीक है। एक सी एल हमारे यहाँ पे लग गया था, तो यहाँ पे चार सी एल बचे ना, तो अब यहाँ से क्या है कि भाई एक ओ तो हमारे यहाँ लग गया, लेकिन एस तो बचा है ना, तो उस एच के साथ क्या होगा कि इसमें से हमारा सी एल लग के एस सी एल बाहर निकाल देता है। यानी कि अगर मैं आपको एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ, मान लो ये हमारा Acetic acid है, तो Acetic acid की हमने पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन करवाई, तो अब अगर मैं यहाँ तोड़ देता हूँ, पी हमारा अलग है और सी एल हमारे यहाँ पे पाँच है, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि हमारा जो वहाँ पे एक सी एल है, एक सी एल हमारे यहाँ पे अब चार रह गए, एक सी एल हमारे यहाँ पे लग गया और यहाँ से हमारा एक हाइड्रोजन मिल गया हमें। ध्यान से देखो क्या हुआ, एक हमारा सी एल यहाँ पे लग गया। तो अब यहाँ पर हमने इसको क्लियर कर देते हैं, हम Acetic acid से हमारा बन गया एसाइल क्लोराइड, जो हमारा एक क्या होता है एसाइल हैलाइड होता है। तो C S three C double one O और यहाँ पे ओ एच की जगह पूरा ओ एच जो हमारा यहाँ से हटा है, इस ओ एच की जगह हमारे यहाँ पे एक सी एल जाके जुड़ गया, तो ये हमारा बन गया। अब हमारे पास क्या क्या बचा, यहाँ पे हमारे पास बचा एक ओ एच और यहाँ पे हमारे पास बचा पी और यहाँ बचे सी एल फोर। तो अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हमारा बन जाता है P O C L three. तो उसके लिए एक सी एल को हम यहाँ पे और हटा देते हैं और यहाँ पे हमारा बन गया सी एल थ्री और इसमें से हम ओ को हटा देते हैं, वो जुड़ जाता है यहाँ पे। तो हमारा अब बन जाता है P O C L three जो यहाँ पे निकल के आ गया। अब हमारे पास क्या बचता है, तो हमें यहाँ पे एक बचा एच और एक बचा सी एल, तो ये एस सी एल आपस में मिलकर क्या है एस सी एल बना देते हैं। तो इस तरह अगर आप ब्रेकडाउन करके देखोगे तो आपके लिए रिएक्शन समझना बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि किसमें से क्या कैसे बना है। तो इस तरह हमारा फॉर्मेशन एसाइल हैलाइड का हो जाता है Carboxylic acid की मदद से। थर्ड रिएक्शन आती है फॉर्मेशन ऑफ अमाइड्स। अब जो अमाइड्स होते हैं वो एक्चुअल में आपको दिख जाएगा कि जिनमें ओ एन एच फोर दिखा होता है, यानी कि जो हमारा Carboxylic acid था ना ये वाला सीधा। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर मैं क्या करूँ सिंपली इस वाले एच को रिप्लेस करके यहाँ पे एन एच फोर जोड़ देता हूँ तो हमारा ये amide बन जाता है। तो वही यहाँ पे है कि Carboxylic acid को जब हम अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमें एक साल्ट मिलता है और उस साल्ट को जब हम गर्म करते हैं तो हमें जो है amide मिल जाता है। तो जैसे हमारा ये नॉर्मल जनरल रिएक्शन है R C O O H हमारा हो गया, अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाया तो ये हमारा क्या होगा यहाँ पे जाके, यानी कि इस वाले एच के साथ क्या होगा यहाँ पे जाके जुड़ जाती है। तो जब यहाँ जुड़ जाएगी तो आर सी डबल ओ ओ और यहाँ पे एक एच और जुड़ गया तो एन एच फोर हमारे यहाँ पे जुड़ जाता है। अब हम जब यहाँ पे इसको गर्म करवाते हैं तो हमारा जो एच टू है वो यहाँ पे बाहर निकल जाता है। तो जब एच टू को बाहर निकल जाएगा तो एक ये ओ हो गया और इसमें से हमारे दो हाइड्रोजन ये हमारे बाहर निकल के क्या बना देते हैं आर सी डबल ओ और यहाँ पे ये ओ और दो एच एच टू को निकल गया तो एन एच टू बचेगा, तो एन एच टू हमारे यहाँ पे लग जाता है। तो यही अगर हम एग्जाम्पल देख लें, मान लो Acetic acid ले लिया हमने, आर की जगह एक सी एच थ्री जोड़ दिया, अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाएगा, पहले हमारा ये पूरा का पूरा ओ एन एच फोर जुड़ जाएगा। जब इसको गर्म करवाएंगे तो यहाँ से क्या है हमारा एच टू ओ बाहर निकलेगा, तो इसके दो हाइड्रोजन गायब हो गए, इसका एक ऑक्सीजन गायब हो गया, तो यहाँ पे क्या दो हाइड्रोजन हट रहे, एन एच टू बचेगा। तो यही एन एच टू हमारे यहाँ जुड़ गया और इसको हम एसिटामाइड बोलते हैं, जो हमारा एक amide होता है। तो ये यहाँ पे बन गई हमारी फोर्थ रिएक्शन आती है फॉर्मेशन ऑफ ईस्टर। तो ईस्टर जब हमारा इसमें ना हमारा ईस्टर बनता है, यानी कि Carboxylic acid के बाद हमारा ईस्टर बनेगा। और ईस्टर मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें एक तरह से हमारा कौन सा ग्रुप होता है, कार्बोक्सी ग्रुप होता है, यानी कि ये वाला होता है, इधर हमारा एल्काइल ग्रुप है, इधर हमारा एल्कॉक्सी ग्रुप होता है, यानी कि ओ और यहाँ पे एक और हमारा सी एच थ्री या कुछ ऐसा जुड़ा होता है। तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, और इस प्रोसेस को जिसमें हमारा ईस्टर बनता है ना, उस प्रोसेस को हम ईस्टरीफिकेशन बोलते हैं। तो अगर कभी ये रिएक्शन का नाम दिख जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, इसमें हमारा ईस्टर ही बन रहा होगा। तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, सबसे पहले जो Carboxylic acid है, एग्जाम्पल के लिए हमने Acetic acid ले लिया, इसकी रिएक्शन हम अल्कोहल के साथ करवाते हैं और अल्कोहल में हमने मीथेनॉल ले लिया। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि इस मीथेनॉल में सी एच थ्री ओ है, तो यहाँ से हमारे ये एच और इसमें से हमारे ओ एच, ये क्या होते हैं, रिमूव हो जाते हैं, और रिमूव होके क्या होगा, एच टू ओ, यानी कि पानी के रूप में हमारा बाहर निकल जाते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे बाहर निकल गए। अब जब ये हट गया तो ये ओ हमारा क्या होगा, डायरेक्टली इस वाले कार्बन से जाके जुड़ जाएगा और हमारा क्या बनता है, C H three C double bond O, और यहाँ पे हमारे ये वाला ओ और सी एच थ्री ये हमारे यहाँ पे जुड़ जाते हैं। तो ओ सी एच थ्री जुड़ गए, तो ये हमारा क्या है, R C double bond O O R, यही तो हमारा है। तो ये हमारा क्या एक ईस्टर यहाँ पे फॉर्म हो जाता है और इस प्रोसेस को हम यहाँ पे ईस्टरीफिकेशन बोलते हैं। फिफ्थ हमारा आता है फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड। तो एनहाइड्राइड में एक्चुअल में हमारा और थोड़ा सा लंबा चौड़ा स्ट्रक्चर होता है, R C double bond O, फिर ओ, फिर आर हमारा यहाँ सी डबल ओ, फिर हमारा आर यहाँ पे इस तरह का जुड़ जाता है। तो इसके लिए हमें यहाँ क्या करना होता है कि हम Acetic acid जो हमारा Carboxylic acid है ना, हम दो यहाँ पे मोल्स लेते हैं। तो Acetic acid ले लिया, फिर Acetic acid ले लिया, और जब इनको हम यहाँ पे एडिशन कराते हैं, यानी कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, फॉस्फोरस पेंटॉक्साइड का यूज़ करते हैं। पेंटॉक्साइड मतलब पाँच ऑक्सीजन और फॉस्फोरस यहाँ पे पी टू, तो पी टू ओ फाइव का हम यहाँ यूज़ करते हैं। अब देखो क्या हुआ, ये वाला ओ एच और इसका ये एच, ये हमारा क्या हो जाएंगे, रिमूव होके यहाँ पे एच टू ओ की फॉर्म में बाहर निकल जाते हैं। कोई नहीं, खेल खत्म इनका। अब यहाँ पे देखो C H three C double bond O, अब यहाँ पे कुछ नहीं बचा था, तो ये वाला जो ओ था ना, ये हमारा इसके साथ जुड़ेगा, तो ओ हमारा इसके पास आ जाता है, ओ हो गया। अब ये हमारा सी डबल बॉन्ड ओ हो गया और उसके बाद सी एच थ्री हमारा वैसा ही का वैसा ही है। तो ये हमारा बन जाता है एसिटिक एनहाइड्राइड। यानी कि सिंपल अगर आपको रिएक्शन याद करनी हो तो दो Carboxylic acid को जोड़ दो और हमारा एक एसिटिक एनहाइड्राइड मिल जाता है, और बीच में से हमारा सी एच, एच टू को बाहर निकल जाएगा, तो हमारा ये बन जाता है। तो ये हमारी एक chemical reaction होती है किसकी, Carboxylic acid की। तो मैंने सिंपल सी पांच रिएक्शन रखी है, अगर आपके आगे आता है तो आप इनमें से तीन चार लिख के आ सकते हो और उधर से आप पांच लिख के आ सकते हो, उनमें से जो मैंने आठ कराएंगे उसमें से कोई भी पांच आप लिख के आ सकते हो। अब थोड़ा सा हम बात करते हैं physical properties of carboxylic acid के बारे में। तो ये टिपिकली हमारे सॉलिड्स होते हैं और लिक्विड दोनों ही फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। बाकी ये थोड़े से परजेंट स्मेल के होते हैं, ये परजेंट थोड़ी सी खड़ी वाली एक तरह से मान सकते हो। बाकी ये कलरलेस होते हैं। बाकी ये पानी में हमारे सॉल्युबल होते हैं और पोलर सॉल्वेंट होते हैं, यानी कि वाटर एक तरह से नेचर के होते हैं।
उसके अलावा ये डायमर्स फॉर्म करते हैं। डायमर मतलब जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि जैसे ये हमारे जैसे मान लो ये हमारे एक Carboxylic acid है, एक हमारा ये है, तो इसमें ये हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म कर देंगे और इस तरह ये पार्शियली एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं और एक दूसरे से कनेक्ट होने की वजह से इसको हम जो है डायमर बोल देते हैं। सिंगल हमारा मोनोमर और ये दो हो गए तो हमारे ये डायमर कहलाते हैं। तो डायमर, ट्राइमर, दो तीन इस तरह से हमारे आपस में जुड़ जाते हैं। इसके अलावा ये हमारे वीक एसिड होते हैं, लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में बात की जैसे एच सी एल हमारा, तो एच सी एल हमारे कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड थोड़ी है, लेकिन वो स्ट्रॉन्ग एसिड है हमारा। H two S O four है, वो भी एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। लेकिन जो C S C double O H यानी कि जो हमारे ये है Carboxylic acid है ना, वो हमारा ऑर्गेनिक के अंदर स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वैसे हमारा वीक होता है, क्योंकि H two S O four H C L हमारे काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो उनके मुकाबले ये हमारा वीक होता है, लेकिन ऑर्गेनिक के केस में ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, ठीक है। उसके बाद बात की जाए तो ये हमारा क्या है, एच पॉजिटिव आयन को रिलीज करता है, कंजुगेट बेस बनाता है, ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। इसके बाद क्या और रिएक्शन बढ़ लो कि मेल्टिंग बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट इसका बढ़ता जाता है जैसे जैसे हम यहाँ पे कार्बन की जो चैन है वो लेंथ ही करते जाते हैं। जैसे मान लो अगर सिंपल मैं बोलूँ कि ये हमारा था, इसमें ये है, तो इसका हमारा जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो यहाँ पे कम होगा, लेकिन इसमें हमने एक और कार्बन जोड़ दिया तो हमारा बढ़ गया, और जोड़ दिया तो और बढ़ गया। लेकिन यहाँ पे उल्टा हो जाता है ब्रांचिंग के केस में। अगर मैं क्या करूँ, इसमें और ना जोड़ के मैं इसकी ब्रांचिंग बना दूँ, इस तरह ब्रांच बनाता जाऊँगा तो इसका जो हमारा बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट है वो कम होता रहता है। बस कुछ नहीं, आपको बस पता होनी चाहिए ये बात है, क्योंकि जब प्रैक्टिकल वगैरह करोगे तो ये कुछ छोटी मगर मोटी बात है, आपके बहुत काम। बात करते हैं अपने last topic structure and uses of carboxylic acid के बारे में। तो देखो इसमें हमारे लगभग चौदह बारह कंपाउंड है हमारे, और जो सबसे इंपॉर्टेंट थे वो हमारे यहाँ पे मैंने अच्छे से लिखे। जैसे हमारा पहला आता है Acetic acid, तो ये हमारे एक कलरलेस ऑर्गन सॉरी कलरलेस ऑर्गेनिक है, यहाँ पे ऑर्गन नहीं है तो ऑर्गेनिक लिक्विड कंपाउंड होता है जिसमें प्रेजेंट स्मेल, देखो प्रेजेंट स्मेल आपको हर कहीं मिलेगी क्योंकि Carboxylic acid में ही ऐसी आती है सोर टेस्ट, और ये मोस्टली हमारा विनेगर के अंदर पाया जाता है, मोस्टली विनेगर सिरका हमारा। ये आपको इसका स्ट्रक्चर दिख जाएगा, सी एच थ्री जो है जो सबसे कॉमन है, इसको हम इथेनॉइक एसिड नाम से भी जानते हैं। और यूज में बात की जाए तो ये फूड एडिटिव की तरह काम करेगा, यानी कि खाने में काफ़ी जगह इस्तेमाल किया जाता है, प्रिजर्वेटिव फ्लेवरिंग एजेंट की तरह पिकल सॉस इन सब में यूज़ करते हैं ना, अचार वगैरह बनाने में डालते हैं। और इसके अलावा ये हमारा प्लास्टिक फाइबर्स और डाइज वगैरह में यूज होता है। इसके अलावा ये क्लीनिंग एजेंट और डिसइंफेक्टेंट में भी यूज होता है। सेकंड हमारा आता है Citric acid, तो ये भी हमारा एक natural occurring weak organic acid है और ये सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है, जैसे ऑरेंज वगैरह हमारे हो गए, और इसका भी सोर टेस्ट होता है और इसका स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, ये जनरल है C six H eight O seven और ये पूरा है सी, इधर ओ एच एक एल्कोहल जुड़ा है, बाकी C H two C H two और ये तीन हमारे काफी जैसे जुड़े होते हैं। इसका जो आई यू पी ए सी नाम है वो हमारा क्या होता है, टू हाइड्रोक्सी, इसके लिए हमारा एक हाइड्रोक्सी वर्ड आ गया। दूसरे पोजीशन पे टू हाइड्रोक्सी प्रोपेन, ये हमारे तीन के लिए प्रोपेन, और वन टू थ्री तीन जगह पे हमारा Carboxylic acid जुड़ा होता है, तो ये हो गया। यूजेस के बारे में बात करें तो फ्लेवरिंग एजेंट, प्रिजर्वेटिव, एसिडुलेंट, यानी कि थोड़ा सा एसिडिक नेचर देने के लिए खाने को ये इस्तेमाल किया जाता है बेवरेज कन्फेक्शनरी में। उसके बाद एक्सीपिएंट, बफरिंग एजेंट, इतने भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। कॉस्मेटिक की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है, उसमें एंटीऑक्सीडेंट, एस्ट्रिंजेंट की तरह, और क्लीनिंग एजेंट इन डिफरेंट में भी यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मूल मन समझ लो, जितने भी हमारे वो है ना, जितने भी कंपाउंड है उन सब में मोस्टली ये जो ऊपर के दो है ना, food additive, preservative, flavouring agent, इन सब में ये इस्तेमाल किया जाता है एसिडेंट की तरह। तो ये आप लगभग कॉमन लिख के आ जाना, क्योंकि एक दो कंपाउंड ही आएगा उनके बारे में लिख के आ जाना, स्ट्रक्चर आपको ये दिख जाएगा, तो उसको आप अच्छे से देख लो।
अब इसके बाद और हम बात करें Lactic acid, तो ये इस तरह का आपको दिख रहा होगा ये पूरा, यार इनको देख लो, इसमें मैं क्या ही आपको वो करूँगा ज़्यादा। यूजेस ये फ्लेवरिंग एजेंट की तरह, प्रिजर्वेटिव एसिड की तरह काम करेगा, बेवरेज डेरिवेटिव में, कॉस्मेटिक में, फार्मास्यूटिकल में, सॉल्वेंट, इन सब में काम करता है। Tartaric acid हमारा C four S six O six है और इसका पूरा स्ट्रक्चर आप यहाँ देख सकते हो। और आई यू पी सी नेम इसका ये मैंने सबके लिख रखे हैं, two three di hydroxy butanoic acid हो गया, फ्लेवरिंग एजेंट, प्रिजर्वेटिव एजेंट, इन सब की तरह इस्तेमाल किया जाता है। फिफ्थ हमारा आता है succinic acid, C four S six O four हो गया, ये आपको स्ट्रक्चर दिख जाएगा, इसको हम ब्यूटेनोइक एसिड नाम से भी जानते हैं। और ये हमारा डाइज वगैरह, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, इन सबको बनाने में हेल्प करता है, flavouring agent, preservative, buffering, plastic, इन सब में बनाने में हेल्प करेगा। फिर हमारा आता है Oxalic acid, ये आपको दिख रहा होगा, इसमें दो हमारे Carboxylic acid जोड़ दो हमारा Oxalic acid बन जाता है। इसको हम इथेनिडोइक एसिड भी बोलते हैं। ये रिडॉक्स टाइट्रेशन में हेल्प करता है, स्टेन कोई दाग भी रिमूव करने में, डाइंग में, मेटल पॉलिश वगैरह करने में, एल्काइल अल्कोहल फॉर्मिंग, इन सबको बनाने में ये हेल्प करता है। फिर आता है Salicylic acid, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, एग्जाम में भी ये काफ़ी बार आने के चांस रहते हैं। तो ये हमारा एक एनाल्जेसिक की तरह काम करेगा, एंटीपायरेटिक की तरह काम करेगा, एंटी इन्फ्लामेटरी की तरह काम करेगा, यानी कि हमारे पेन को कम करेगा, हमारे फीवर को कम करेगा, हमारे जो एक्ने वगैरह है इनको ट्रीट करेगा। कॉस्मेटिक, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल, इन सब की तरह ये काम करता है। पीलिंग ऐसे, और इसके अलावा प्लास्टिक डाई, इन सब में काम करेगा। और इसके अलावा आप चाहो तो ये वाले फ्लेवरिंग, प्रिजर्वेटिव, इन सबको भी लिख सकते हो। सैलिसिलिक तो वैसे इसको नहीं लिखना क्योंकि ये हमारा फूड में इस्तेमाल नहीं किया जाता, ये हमारा मेडिसिनल पर्पज में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारा आता है Benzoic acid, तो ये बेंजोइन Carboxylic acid हो गया और ये एंटी फंगल और एंटी माइक्रोबियल की तरह काम करता है, बाउंड क्लीनिंग, डिसइनफेक्ट, इन सब में ये इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी ये हमारा फ्लेवरिंग वगैरह में कई जगह इस्तेमाल किया जाता है। फिर Benzyl benzoate आता है, ये C fourteen H twelve O two, ये पूरा बना आपको दिख रहा होगा, इसमें दो बेंजीन ग्रुप अटैच है। ये टॉपिकली ट्रीटमेंट में इस्तेमाल किया जाता है, कोई मतलब धाग दाग बबे, एक्ने, कोई इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गई बॉडी में, उन सब में ये इस्तेमाल किया जाता है। फिर Dimethyl phthalate आ गया, ये पूरा दिख रहा होगा सी टेन एच टेन ये, और ये इंसेक्ट रेपेलेंट की तरह काम करता है, यानी कि जो मच्छर कीड़े कवड़ इन सबको मारने में काम करेगा। प्लास्टिसाइजर की तरह भी मतलब हेल्प करता है पीवीसी वगैरह बनाने में। और यहाँ पे इलेवंथ आता है Methyl salicylate, जो आपको दिख रहा होगा ये पूरा सी एट एच एट ये, और ये मसल रिलैक्टेंट जो मसल को रिलैक्स करने के लिए, दर्द वगैरह इन सबसे बचाने के लिए, जॉइंट पेन मसल इन सब में इस्तेमाल करते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी की तरह भी यूज होता है। और लास्ट हमारे यहाँ पे आता है Acetyl salicylate, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा, और ये पूरा है, तो ये हमारा पेन रिलीफर की तरह, एंटी इन्फ्लामेटरी की तरह, सर दर्द, फीवर, बुखार, इन सब में हेल्प करता है। और एंटी कोगुलेंट की तरह भी काम करेगा, जो ब्लड क्लॉटिंग को प्रिवेंट करेगा, जिससे हमारे स्ट्रोक वगैरह, हार्ट अटैक मतलब दिमाग में अटैक वगैरह ना आए, और बाकी कार्डियोवास्कुलर डिसीज में भी हेल्प करता है। तो ये था हमारा सारा का सारा इसके बारे में। I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा ये पूरा Carboxylic acid. अब आपको वीडियो कैसी लगी भाई कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी कोई भी डाउट्स आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, take care, अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। और आपको अब जो है Carboxylic acid की डेफिनेशन कमेंट करके लिख के बतानी है।